Hello everyone, स्वागत है आप सभी का आज की हमारी इस क्लास में। बच्चों, this is your educator Ujjwala Punj और आज, आज मैं आ, दिन की तीसरी क्लास लेकर आ गई हूँ जहां पर हम लोग पढ़ने जा रहे हैं nationalism in India. I hope कि सभी ने क्लास को ज्वाइन कर लिया है। एक बारी जरा मैं भी खुद भी चेक कर लूँ कि am I audible and visible. एक सेकेंड गाइज, ओके ओके, ओह डर गई मैं थोड़ा सा। All right, hello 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 hello, all right, okay, all right all right all right. तो बच्चों आज की क्लास में हम लोग एक बहुत ही मनोरंजक सा चैप्टर जो है ये पढ़ने वाले हैं। काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर है। किस किस का फेवरेट चैप्टर है ये class 10th में, मुझे बता दीजिए। बच्चों ये चैप्टर हमारे खुद के देश यानी कि भारत देश के बारे में है और चैप्टर का नाम है nationalism in India यानी कि भारत में राष्ट्रवाद। और ये बहुत ही प्यारा चैप्टर है। मैं देखती हूँ कि बच्चे जो हैं बोलते हैं मैम nationalism in India करवा दीजिए, काफी लंबा चैप्टर, काफी लंबा है। देखो लंबा है ठीक है, बट ये अपने भारत देश का इतिहास है और अपने भारत देश के इतिहास को हम लोग कैसे ही जाने दे सकते हैं। तो आज का ये जो सेशन है काफी स्पेशल सेशन होने वाला है। बच्चों बहुत डिटेल में बहुत अच्छे तरीके से हम लोग इस चैप्टर को आज के इस हमारे जटायु बैच की क्लास में कवर करने वाले हैं। और ये जो चैप्टर की क्लास है मैं चाहती हूँ कि सारे के सारे लोग इस क्लास को ज्वाइन कर लें। सबसे पहले तो I want everyone to be a part of the class. फटाफट से join the class so that we can start. जल्दी जल्दी से क्लास को आप लोग ज्वाइन करेंगे, फटाफट से सेशन को आप लोग लाइक करेंगे, फटाफट से सेशन को आप लोग शेयर भी कर देंगे। ठीक है, शेयर करना है इस सेशन को, कहां पर शेयर करना है, अपने हर जगह शेयर करना है। ठीक है, एक सेकेंड, ओके। मैं चाहती हूं एक्चुअली कि सारे लोग, ओके मैम आज एसएसटी का हाफ ईयरली एग्जामिनेशन था तो I hope Avesta Avesta okay अच्छा गया आपका। तो यही मैं चाहती हूँ कि सारे बच्चों के सारे के सारे एग्जाम्स अच्छे जाएं। और बच्चों जो हमारे बोर्ड्स की तैयारी है 2023 2024 के बोर्ड्स की तैयारी जो कि आप हमारे साथ कर रहे हैं, वो भी मैं चाहती हूँ कि बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से जाए, बहुत अच्छी तैयारी आप लोगों की हो जाए आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए। अभी देखो छोटे मोटे टेस्ट तो बीच बीच में आते रहेंगे, चाहे वो हाफ ईयरली हो, चाहे वो आपके स्कूल के यूनिट टेस्ट हो। इन टेस्ट को देते रहना, एग्जाम्स को देते रहना, इनके लिए ज्यादा प्रेशर अपने सर पर डालने की जरूरत नहीं है। अगर मार्क्स भी उतने आपके हिसाब से नहीं आते तो कोई टेंशन लेने की इतनी ज्यादा जरूरत नहीं है, क्योंकि बच्चों हम लोग प्रिपेयर किसके लिए कर रहे हैं, अपना एंड गोल अपने दिमाग में रखो। हम लोग बोर्ड एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, हमें बोर्ड के मार्क्स से मतलब है। हमें अभी जो भी मार्क्स आते हैं उससे क्या मतलब है, कुछ मतलब नहीं है, हमें बोर्ड के मार्क्स से मतलब है, तो हम बोर्ड्स के हिसाब से प्रिपेयर करेंगे। ठीक है, काव्या, पवन, वैष्णवी, I welcome you all to the class and I hope कि सारे के सारे बच्चे क्लास के अंत तक रुकने वाले हैं मेरे साथ में। तो बच्चों अपने हाथ में पकड़ लीजिए एक कॉपी, पकड़ लीजिए एक पेन और फोन को किसी बढ़िया सी जगह पर रख दीजिए अपने, या फिर लैपटॉप जिसमें भी आप क्लास को देख रहे हैं, एक बढ़िया सी जगह पर उसको रख दीजिए ताकि हम लोग ढंग से हेडफोन्स को प्लग इन कर लो, या फिर क्लास को अगर लाउड स्पीकर पे तुम्हें सुनना है, घर में सुनाना है अपने, तो वो भी तुम सुना सकते हो, बाकी लोगों को भी भारत के इतिहास के बारे में पता चल जाएगा। लेकिन हाँ, like keep it somewhere that you can easily access the phone and just take a copy, take a pen and जो जो मैं इंपॉर्टेंट आप लोगों को बताती जाऊंगी वो वो आप इंपॉर्टेंट मार्क करते जाएंगे। मार्क क्या करते जाएंगे, मतलब लिखते जाना, क्वेश्चन लिखते जाना इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए स्टार्ट कर ले चैप्टर को। स्टार्ट करने से पहले मैं सभी बच्चों को एक बारी बोलती हूँ कि फटाफट से मुझे जो है फायर इमोजी आप लोग भेज दीजिए। फायर इमोजी क्लास में आ जाना चाहिए जल्दी जल्दी से, जल्दी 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 जल्दी। चैट सेक्शन में इतना ज्यादा सन्नाटा, इतना ज्यादा कम जोश, ये देखने आए हैं हम लोग। हाँ, ये देखने आए हैं, नहीं ना, नहीं ना, हाँ जल्दी जल्दी से फायर इमोजी, फायर इमोजी मुझे दिखने चाहिए बच्चों। कमेंट सेक्शन के अंदर आग लग जानी चाहिए और फटाफट से अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कर दो सेशन को, जल्दी से सबको लेकर आ जाओ यार। ये चैप्टर वैसे मैंने पहले भी बहुत बारी पढ़ाया है, लेकिन आज जो है मैं एक अलग मूड में पढ़ाने के लिए आई हूँ। आज हम थोड़ा जो है और ज्यादा डिटेल में इस चैप्टर को देखने वाले हैं, जल्दी जल्दी से। चलिए let us start बच्चों, let us start the chapter. आप सभी को पता है कि इस चैप्टर का कंटेक्स्ट क्या है। मेनली हम इस चैप्टर में ये देखने वाले हैं कि जब अंग्रेज भारत पे शासन किया करते थे उस समय पर बच्चों बहुत से भारतीय थे जो कि एक तरीके से उस अंग्रेज के शासन को एक्सेप्ट कर लेते थे कि ठीक है, अंग्रेज शायद हमसे ज्यादा पावरफुल हैं, हमसे ज्यादा समझदार हैं, इंटेलिजेंट है, तो हम उसको एक्सेप्ट कर लेते थे and we used to go with the flow. But फिर जो है बच्चों बहुत से हमारे लोग जो है वो सीन में आते हैं और वो बताते हैं कि यार ये जो अंग्रेजों का शासन है it is not justified, एक तरीके से हम भारतवासियों के साथ काफी गलत हो रहा है, हमें अपना खुद का शासन चाहिए अपने देश पर। और फिर बच्चों उसी चीज के लिए हम लोग लड़ाई करते हैं, उसी चीज के लिए हम लोग संघर्ष करते हैं और एक समय ऐसा आता है फाइनली कि हम उन अंग्रेजों को बाय बाय कर देते हैं और भारत एक आजाद देश बन जाता है। आज बच्चों जो हम लोग आजादी इंजॉय करते हैं, जो हम लोग अपने ऊपर शासन खुद से कर रहे हैं, जो हमारा एक लोकतांत्रिक देश है, ये देश तभी बन पाया है क्योंकि बहुत से लोगों ने उसके पीछे संघर्ष किया है, बहुत से लोगों ने उसके लिए स्ट्रगल करा है, बहुत से लोगों ने अपनी जान गंवाई है उस आजादी को हासिल करने के लिए। और आज हम उसी आजादी की बात करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ये चैप्टर शुरू होता है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, यानी कि सबसे पहली बच्चों जो वर्ल्ड वॉर हुई थी कौन से साल में हुई थी, क्या कोई मुझे ईयर बता सकता है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का?
फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई कब थी? क्या हम लोगों को पता है कब हुई थी first world war? So this took place in the year 1914 to 1918। अब बच्चों इस वॉर के अंदर भारत देश डायरेक्टली तो इन्वॉल्व नहीं था, India was not a part of the first world war, लेकिन जो हमारे शासक थे, यानी कि जो हमारे ऊपर राज कर रहे थे उस टाइम पे Britishers, they were a part of the first world war. और कहीं ना कहीं देखो हर वॉर का इंपैक्ट हर देश पर पड़ता ही पड़ता है। हाँ जी राजेश, हाँ जी अमन, बताइए मुझे, ठीक है। हर वॉर का कहीं ना कहीं बच्चों हर देश पर प्रभाव पड़ता ही पड़ता है। जैसे अभी कौन सी लड़ाई चल रही है आप सभी को पता है, इजराइल और पैलेस्टीन की लड़ाई चल रही है, और उसमें भी कहीं ना कहीं इंडिया पर कुछ ना कुछ इंपैक्ट देखने को हमको मिलेगा ही मिलेगा। कहाँ भाग रहे हैं क्लास में से? हाँ जी, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर होती है बच्चों 1914, 1914 से लेकर 1918 तक। भारत देश इस वॉर का हिस्सा नहीं था, लेकिन क्योंकि ब्रिटिशर्स इस वॉर का हिस्सा थे तो हमको भी कुछ ना कुछ प्रभाव इसका झेलना पड़ता है। क्या प्रभाव झेलना पड़ता है देखिए, हम देखते हैं in the years after 1919 national movement was spreading to new areas, incorporating new social groups, developing new modes of struggle. First world war का एक क्वेश्चन आता है, फटाफट से जिनके पास कॉपी पेन है वो एक क्वेश्चन नोट करेंगे। मैं एक क्वेश्चन डिक्टेट कर रही हूँ, क्वेश्चन लिखेंगे बच्चों सबसे पहला, जो कि इस चैप्टर का बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो याद रखिएगा कि आज के सेशन में हर कदम पर जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। फटाफट से आप लोग उन क्वेश्चंस को नोट डाउन करते जाएँगे। What was the new and new economic and political situation created by the First World War? Question note down कीजिए। What was the new economic and political situation? What was the new economic and political situation created by the First World War? ठीक है, फटाफट से आप लोग इस क्वेश्चन को नोट करेंगे। हाँ जी राहुल आ गए हैं आप, ठीक है, नोट डाउन कर लीजिए क्या सिचुएशन थी, क्या स्थिति थी। चलिए देखते हैं। देखिए बच्चों, सबसे पहली चीज है डिफेंस एक्सपेंडिचर। अब अंग्रेज जो कि लड़ाई लड़ रहे थे, ब्रिटिशर्स जो कि लड़ाई लड़ रहे थे, उनका डिफेंस में यानी कि अपनी सुरक्षा में और लड़ाई में बहुत सारा डिफेंस पर, आर्मी वगैरह पर, आर्मी का जो सामान होता है, डिफेंस का जो सामान है, उस पर बहुत पैसा लग रहा था। अब क्योंकि उनका खर्चा हो रहा है, वो कह रहे हैं यार इंडिया तो हमारी कॉलोनी है, तो चलो इनसे पैसा वसूलते हैं। तो उन लोगों ने अपने खर्चे को वसूलने के लिए हमारे भारतीयों के ऊपर टैक्स लगाने शुरू कर दिए। एक तो उन्होंने वॉर लोन लिए थे, हमारे ऊपर टैक्स बढ़ा दिए, कस्टम ड्यूटीज बढ़ा दी, यानी कि ट्रेड वगैरह पे टैक्स लेने लग गए, साथ ही में इनकम टैक्स भी इंट्रोड्यूस कर दिया। तो बहुत सारे टैक्सेस जो है वो भारतवासियों पर लगाने लग जाते हैं।
दूसरी चीज क्या होता है बच्चों, मार्केट में इन्फ्लेशन आता है, प्राइसेस बढ़ जाते हैं, तो गरीबों के लिए काफी मुश्किल हो गया था सामान को खरीदना क्योंकि मार्केट में चीजों के दाम बढ़ रहे थे। साथ ही में forced recruitment in rural areas, ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर बच्चों हम लोग देखते हैं कि बहुत सारे भारतीय लोगों को, भारतीय लोगों को पकड़ पकड़ के, पकड़ पकड़ के उनको जबरदस्ती ब्रिटिश आर्मी में भर्ती किया जा रहा था। बच्चों हम लोग कल को देखो, हम इंडिया के लोग हैं, हमें कोई इंडियन आर्मी में भर्ती करे, हमें कोई इंडिया के लिए लड़ाई लड़ने को कहे तो हम लड़ेंगे भी, लेकिन क्या हम ब्रिटिश लोगों के लिए लड़ाई लड़ेंगे उनकी? क्या हमारे लिए वो नेशनलिस्ट सेंटिमेंट ब्रिटिशर्स के लिए आएगा? क्या हम उनके लिए अपनी जान देने को तैयार होंगे? नहीं ना, ऐसा उन्होंने हमारे लिए क्या करा है, ठीक है। अपने घर के लिए तो हर कोई लड़ेगा, दूसरे के घर के लिए थोड़ी ना कोई लड़ेगा, तो वही वाली चीज है। लेकिन यहाँ पे जबरन जो है लोगों को पकड़ पकड़ के आर्मी में भर्ती किया जा रहा था। साथ ही में 1918, 19 और 2021 में क्रॉप फेलियर हमको देखने को मिलता है in many parts of India. Bharat के बहुत से हिस्सों में फसल खराब हो जाती है। अब क्या आप लोग मुझे बता सकते हो कि अगर फसल खराब होती है तो उससे क्या होगा? कैन एनीबडी टेल मी कि अगर बच्चों क्रॉप फेलियर होता है, what would be the impact of that? Crop failure का क्या इंपैक्ट रहेगा बच्चे? मैं कह रही हूं फसल खराब हो गई है। अब आप थोड़ा सा मेरे को एनालिटिकली बताओ, फसल खराब हो गई है तो क्या होगा? सपोज किसी भी चीज की फसल मान लेते हैं, सपोज चावल की फसल, चावल की फसल खराब हो गई है, स्टारवेशन हो जाएगी। बिल्कुल सही, एक चीज हो सकता है कि लोग भूखे पड़ गए, उतनी फसल ही नहीं है। हाँ हाँ बिल्कुल सही पवन, बिल्कुल सही बच्चों, आप लोग बिल्कुल सही बोल रहे हो, बस थोड़ा सा डायरेक्शन अपनी सुधारो। देखो आप ऐसे लिखोगे कि किसी भी चीज की फसल क-, खराब हो गई है, जैसे चावल की फसल खराब हो गई है तो चावल की सप्लाई कम हो गई है, चावल की सप्लाई कम हो गई है, लेकिन डिमांड तो बहुत ज्यादा है, डिमांड तो है ही, लोगों को चावल तो खाना ही है, ठीक है। तो इस वजह से क्या होगा, क्योंकि सप्लाई, सप्लाई ज्यादा नहीं, सप्लाई क्योंकि कम है और डिमांड क्योंकि ज्यादा है, तो प्राइसेस जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएँगे, मार्केट में चीजों के दाम बहुत ज्यादा अत्यधिक रूप में बढ़ जाएँगे, ठीक है, प्राइस राइज हो जाएगा, सप्लाई कम हो जाएगी, that is what will happen. उसी के साथ साथ it will, it was accompanied by an influenza epidemic. बच्चों साथ ही में लोगों को एक, अ, जो एपिडेमिक है, मतलब एक लोकल एरिया में जो बीमारी फैलती है ना, एक देश तक जो बीमारी सीमित रहती है उसको हम एपिडेमिक बोलते हैं। तो इन्फ्लुएंजा की बीमारी जो है, जो एक तरीके से प्रॉब्लम थी, वो यहाँ पर फैलने लग जाती है, ठीक है, इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक फैलने लगता है। तो सोने पे सुहागा सारी चीजें हो रही थी, हम लोगों पर टैक्सेस बहुत ज्यादा लगाए जा रहे थे, खाने के दाम बढ़ गए थे, लोगों को जबरन जो है लड़ाई में शामिल किया जा रहा था, जबरन ब्रिटिश आर्मी में शामिल किया जा रहा था, इन्फ्लुएंजा की बीमारी फैल रही थी, क्रॉप फेलियर हो गया था, लोगों को खाने की कमी महसूस करनी पड़ रही थी और खाने के दाम बहुत ज्यादा बढ़ गए थे। महामारी, हम्म, कोविड क्या था? कोरोना एक पैंडेमिक था, that was affecting the whole world. Pandemic एक ऐसी बीमारी होती है जो पूरी दुनिया को अफेक्ट कर रही है। एपिडेमिक होता है जो एक एरिया तक सीमित रहता है, ठीक है। देखिए अब बच्चों ये सारी तो चीजें हो रही थी, उसी के साथ अब इस सोने पे सुहागा यानी कि बहुत खराब स्थिति में ही हम लोग देखते हैं कि हमारे हीरो, कहानी के हीरो की एंट्री होती है। कौन है ये हीरो? हीरो तालियों से स्वागत कीजिए हीरो का। हीरो का नाम है बापू, है ना, बापू। बच्चों बापू कौन? यानी कि अपने एम के गांधी, मोहनदास करमचंद गांधी। और गांधी जी लौट कर आते हैं कहां से? कहां से लौट कर आते हैं गांधी जी, बताइए ना मुझे। गांधी जी is back. तो बच्चों महात्मा गांधी जो कि वैसे फॉरेन गए होते हैं वकालत पढ़ने के लिए, लॉयर होते हैं वो बाय प्रोफेशन, और गांधी जी जो है बाहर घूमने घूमने नहीं गए होते, ठीक है। वो पहले लंदन से वकालत पढ़ के आते हैं, उसके बाद वो साउथ अफ्रीका में, लंदन से आते हैं साउथ अफ्रीका। बच्चों साउथ अफ्रीका में गांधी जी क्यों थे? साउथ अफ्रीका में क्यों थे गांधी जी? साउथ अफ्रीका में क्यों थे? क्योंकि बच्चों साउथ अफ्रीका में एक तरीके से जो रेसिज्म चल रहा था, जो व्हाइट्स और ब्लैक्स की एक हम बोल सकते हैं सेग्रीगेशन पॉलिसीज चल रही थी, जहां पे व्हाइट से बोलते थे कि हमारी जो नस्ल है, हमारी जो रेस है, हमारा जो कलर है वो ज्यादा सुपीरियर है और जो ब्लैक्स है वो इंफीरियर है। तो एक तरीके से व्हाइट्स और ब्लैक्स में जो सेग्रीगेशन कर दिया गया था कि ब्लैक्स के लिए एक पूरा एरिया बना दिया गया था कि जितने ब्लैक्स हैं वो इसी एरिया में रहेंगे। जो ब्लैक लोग होते थे उनको उन जगहों पे घुसने नहीं दिया जाता था जहां व्हाइट लोग रहा करते थे। बसेस के अंदर डीमार्केशन कर दिया था कि सीट जो थी वो व्हाइट लोगों के लिए थी, ब्लैक लोगों को पीछे खड़ा होना पड़ता था। तो ये जो पूरा रेसिज्म और सेग्रीगेशन चल रहा था साउथ अफ्रीका के अंदर, बच्चों गांधी जी इसके खिलाफ भी लड़कर आए थे। कैसे लड़कर आए थे? अपने सत्याग्रह आइडिया के थ्रू लड़कर आए थे। अब हम देखेंगे, हाँ अपार्थीड, बिल्कुल सही करण, करण ने बिल्कुल सही बताया है। अपार्थीड रेजीम जो चल रही थी, अपार्थीड का जो सिस्टम चल रहा था साउथ अफ्रीका में, उसके खिलाफ बच्चों गांधी जी ऑलरेडी स्ट्रगल करके आए थे। किस आइडिया के थ्रू स्ट्रगल करके आए थे? सत्याग्रह के आइडिया के थ्रू स्ट्रगल करके आए थे। बट अब वो अपने देश वापस लौट चले थे और यार जब दूसरों के देश की समस्याएं सुलझा सकते हैं तो अपने देश के लिए तो लड़ेंगे ही। तो बच्चों गांधी जी वापस आते हैं भारत में 1915 के अंदर, 1915 जनवरी, याद रखिएगा इस डेट को, इस डेट को इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए कि गांधी जी वापस भारत कब आए थे। He returned to India in January 1915। और भारत में वापस आने के बाद क्या करते हैं वो? सत्याग्रह के आइडिया को अपने साथ लेकर आते हैं बच्चों। सत्याग्रह, अब ध्यान से समझिएगा सत्याग्रह का आइडिया, बहुत बारी क्वेश्चन आता है। एक्सप्लेन दी, नोट डाउन कर लीजिए, explain the Gandhian idea of Satyagraha. Gandhian idea of satyagraha को एक्सप्लेन करिए। बच्चों, Nelson Mandela South African leader थे जो कि रेसिस्ट रिजीम के खिलाफ लड़े थे, बट गांधी जी भी एक तरीके से उन्होंने भी वहां पर थोड़ा बहुत अपना योगदान दिया था। फिर वो भारत वापस आ गए थे और उन्होंने सत्याग्रह की बात करी। सत्याग्रह जिस शब्द की अगर हम बात करें तो दो शब्दों से बना है, एक है सत्य और एक है आग्रह। सत्य का मतलब होता है सच और आग्रह का मतलब होता है टू होल्ड it firm, यानी कि सच को बनाए रखना, सच को बनाए रखना। बच्चों, गांधी जी ये बोलते थे कि अगर आप जिस चीज के लिए लड़ रहे हो, अगर आपका कॉज बिल्कुल सच्चा है और अगर आपका संघर्ष जो है वो अन्याय के खिलाफ है, तो फिर आपको जरूरी नहीं है कि हमेशा जो है हथियार लेके दूसरे को ढिशुम ढिशुम करके उसको मुक्का मारना है या उससे लड़ना है, ठीक है। अगर आप सच्चे हो और आप अन्याय के खिलाफ लड़ रहे हो तो आपको फिजिकल फोर्स की जरूरत नहीं है। जैसे आपके, आपके पेरेंट्स आपको पक्का बचपन में ये चीज समझाते होंगे कि अगर कोई दूसरा तुम्हारे साथ बुरा कर रहा है तो इसका ये मतलब नहीं है कि तुम्हें भी उसी के साथ बुरा ही करना है, फिर तुम में और उसमें फर्क क्या रह गया। सेम बच्चों आइडिया वही है। गांधी जी कहते हैं कि अगर तुम्हें कोई एक थप्पड़ मार रहा है तो ये नहीं है कि मुड़ के उसको थप्पड़ मारना है, वो गलत है, उसको ये रियलाइज करवाओ कि वो गलत है बिना उसकी तरह बने। तो अगर वो एक गाल पे थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल आगे कर दो, फिर तीसरा गाल आगे कर दो, ठीक है। जब तक उस इंसान को शर्म ना आ जाए, जब तक उस इंसान को ये एहसास ना हो जाए कि वो गलत है, make him realise that you are the oppressor, you are the wrong person. तो बेसिकली सत्याग्रह ये बोलता था कि अगर आप सच्चे हो और अगर आप अन्याय के खिलाफ लड़ रहे हो तो आपको हिंसक होने की जरूरत नहीं है, मार धाड़ करने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ अपने ऑपरेसर को रियलाइज करवाना है, ठीक है। आपको अपने ऑपरेसर को रियलाइज करवाना है कि सच क्या है और उन्हें सच को एक्सेप्ट कराना है बिना वायलेंस के यूज करे, और अल्टीमेटली सच की जीत होगी। और बच्चों सच की जीत होगी, ये चीज हमने कहां पर सुनी है कि हमेशा अच्छाई की जीत होती है बुराई के ऊपर, सच की हमेशा जीत होती है झूठ पर। बच्चों आप लोगों को लगता होगा, पता है लाइफ में आ, मतलब I think it's a very emotional thing for me as well. मैं भी मतलब ये जब बात करती हूँ ना तो मुझे भी हल्का फुल्का ऐसे रोना भी आ जाता है। बट पता है लाइफ में हम लोगों को कभी कभी लगता है कि यार हम इतने सच्चे हैं, हम हमेशा हर किसी के साथ अच्छा करने की कोशिश करते हैं, हम हमेशा we are the bigger person, हम हमेशा अच्छे बनते हैं, दूसरे हमारे साथ गलत करके चले जाते हैं, दूसरे बुरे होते हैं, ये सब है ना। अगर आपको कभी भी लाइफ में लगे ना तो यार आ, ऐसा सोचना कि अल्टीमेटली अल्टीमेटली कभी ना कभी आपके साथ अच्छा होगा ही। अगर आप एक अच्छे इंसान हो तो आपके साथ अल्टीमेटली अच्छा होगा ही, ठीक है।
ऐसा लगता है, हमें लगता है जो जो सच्चे और अच्छे लोग होते हैं ना, उन्हें हमेशा ऐसा लगता है कि यार दुनिया में ना हमेशा जो बुरा होता है ना उसी के साथ अच्छा हो रहा है, हमारे साथ तो कभी अच्छा होता ही नहीं है, राइट। बट अल्टीमेटली देखिएगा आपके साथ सही में सच्चा अच्छा होगा अगर आप सच्चे हो तो। और ये बच्चों एक बहुत बड़ी सीख थी रामायण की भी, जब राम जी और रावण जी की जो कहानी आपने पढ़ी होगी, अभी कल दशहरा भी है, है ना, रावण का अंत होने वाला है कल फिर से, बहुत बारी हो चुका है, फिर से होगा एक और बारी, राइट। तो वही बात है कि बच्चों एक तरीके से the win of good over evil, it always happens in life, it always happens in life. और इस चीज का ध्यान रखिएगा कि अल्टीमेटली जो गलत इंसान होगा उसको पश्चाताप होगा ही, उसको बुरा लगेगा ही नहीं, तो उसके साथ कर्मा तो होगा ही, होके रहेगा, ठीक है। तो जस्ट वेट फॉर it. आप अपनी साइड से कभी भी बुरे मत बनिए, दूसरे के साथ बुरा मत कीजिए। आप अगर अच्छे हैं तो अपनी अच्छाई को इंटैक्ट रखिए, अपने जो है इंटेंशंस को प्योर रखिए और अपनी लाइफ में आगे बढ़ते रहिए, ठीक है। तो वो वाली बात है। तो यहाँ पर truth was ultimately bound to triumph, सच्चाई की हमेशा जीत होगी। गांधी जी बिलीव करते थे इस धर्मा में ऑफ नॉन वायलेंस, और उनको लगता था कि नॉन वायलेंट होकर ही, यानी कि हम लोग अहिंसक होकर ही जीत सकते हैं अपने ऑपरेसर के ऊपर। तो यहाँ पर बच्चों जब वो सत्याग्रह की बात करते हैं तो वो किसके लिए सत्याग्रह की बात कर रहे हैं? अंग्रेजों के लिए। कि अगर ब्रिटिशर्स आप पे शोषण कर रहे हैं तो ये नहीं है कि आप भी कल को हथियार लेके उनसे लड़ने के लिए निकल जाओगे। आपको ब्रिटिश गवर्नमेंट को ये रियलाइज करवाना है, उनको ये इस चीज का पता करवाना है कि यार तुम गलत हो, हम सही हैं और हमारी अल्टीमेटली जीत हासिल होगी ही, ठीक है। तो ये वाली चीज, ये वाली चीज गांधी जी ने बोली है। अब बच्चों सबसे पहले हम देखते हैं तीन जगहों पर सत्याग्रह को ऑर्गेनाइज करा जाता है छोटे-छोटे लेवल पर। सबसे पहले सत्याग्रह को ऑर्गेनाइज करा जाता है चंपारण में, बिहार में जो है, तो बिहार के अंदर चंपारण था। चंपारण में क्या समस्या थी? चंपारण में बहुत सारे किसान थे जिनके साथ शोषण हो रहा था। ब्रिटिश प्लांटर्स द्वारा उन किसानों को बोला जा रहा था कि आप इंडिगो, इंडिगो जो डाई होती है बच्चों, उसकी खेती कीजिए। अब इंडिगो की खेती उनसे एक तो जबरदस्ती करवाई जा रही थी, प्लस अगर वो इंडिगो की खेती करते थे तो इंडिगो की खेती करने की वजह से उनकी जो जमीन है वो बंजर हो जाती थी, जमीन फर्टाइल नहीं रहती थी। इस वजह से किसान काफी ज्यादा परेशान थे। तो जब गांधी जी को इस समस्या के बारे में पता चलता है तो गांधी जी बच्चों चंपारण जाते हैं, फार्मर्स का साथ देते हैं इस इंडिगो प्लांटेशन सिस्टम के खिलाफ लड़ने के लिए। फिर जो है 1917 के अंदर ही उन्होंने दूसरा अपना सत्याग्रह ऑर्गेनाइज करा, ये था खेड़ा डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात में। बच्चों यहाँ पर भी वही सेम चीज थी, यहाँ पे जो किसान थे उनसे बहुत ज्यादा रिवेन्यू लिया जा रहा था, उनसे बहुत ज्यादा पैसा लिया जा रहा था, प्लस क्रॉप फेलियर भी उन्होंने फेस करा था, तो उनके पास कोई पैसा था नहीं रिवेन्यू के लिए भरने को, तो उन फार्मर्स की भी उन्होंने मदद करी। उसके बाद 1918 में अहमदाबाद के अंदर जो कॉटन मिल वर्कर्स थे, यानी कि जो कॉटन फैक्ट्री में वर्कर्स काम करते थे, उनसे बहुत लंबे समय तक काम करवाया जाता था और उनको ढंग की दिहाड़ी भी नहीं दी जाती थी, तो गांधी जी फिर उनके सपोर्ट में भी पहुंचते हैं। तो ये तीन पहले सत्याग्रह जो थे ये गांधी जी ने ऑर्गेनाइज करे थे बच्चों।
हाँ, नील, नील की जो डाई होती है वो इंडिगो था, तो उसकी, उसके खिलाफ गए थे, ठीक है। अच्छा, तो ये तीन पहले सत्याग्रह थे बच्चों जो गांधी जी ने ऑर्गेनाइज करे। इनकी डेट याद रखिएगा, याद रखिएगा कि कहां कहां पर सत्याग्रह को ऑर्गेनाइज करा गया था। अब चलते हैं थोड़े बड़े लेवल के सत्याग्रह की बात करने के लिए। मतलब अब हम देखते हैं आती है ब्रिटिश गवर्नमेंट की बारी, और ब्रिटिश गवर्नमेंट लेकर आती है एक बहुत ही भयंकर एक्ट। आप लोगों को पता है रॉलेट एक्ट के बारे में? तो इस रॉलेट एक्ट को पास करा जाता है इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल द्वारा, और इससे जो है सरकार को पावर्स मिल जाती हैं पॉलिटिकल एक्टिविटीज को दबाने की, जितनी भी राजनीतिक गतिविधियां हो रही हैं उनको दबा देने की। तो होता क्या है इस एक्ट के द्वारा? It allowed the detention of political prisoners without a trial for 2 years. बच्चों देखिए, आपको अगर कल को आप सड़क पे चल रहे हो, आपको अगर आके कोई गिरफ्तार करके ले जाता है, आपको अगर आके कोई पकड़ के जेल में बंद कर देता है, तो ये गलत है, राइट? आपने अगर कोई गलत काम करा है तब तो यार मेरे को जेल में बंद करो, लेकिन अगर मैंने कुछ करा ही नहीं है और मेरे को बेबुनियाद आप लोग जाके जेल में भर्ती कर देते हो तो that is wrong. और कभी-कभी ऐसे होता है कि लोगों को जेल में जबरदस्ती पकड़ के डाल दिया जाता है, बट फिर हर अरेस्टेड इंसान का एक, अ, राइट होता है कि उसको जो है 24 आवर्स के अंदर अंदर एक मजिस्ट्रेट के आगे प्रेजेंट करा जाएगा। वो मजिस्ट्रेट देखेगा कि क्या आप लोगों के जो अरेस्ट करने का क्राइटेरिया था क्या वो सही है या क्या वो गलत है, और अगर बेबुनियाद लगेगा तो आपको रिहा कर दिया जाएगा, आपको छोड़ दिया जाएगा। बट यहाँ पर वो हो नहीं रहा था। रॉलेट एक्ट के अंदर गवर्नमेंट को ये पावर दे दी गई कि आप किसी को भी पकड़कर, अगर कोई पॉलिटिकल प्रिजनर आपको लगता है कि यार इसने ना एक तरीके से ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ कुछ करा है या ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ कुछ बोला है, तो उसको पकड़ के आप जेल में डाल दोगे, वो भी उसको डिटेन करके रख लोगे बिना किसी ट्रायल के। यानी कि उस इंसान के, उस इंसान को ये अधिकार तक नहीं है जिसको गिरफ्तार करा गया है कि उसके अरेस्ट को चैलेंज कर सकता है, वो मजिस्ट्रेट के आगे ही उसको प्रेजेंट नहीं करा जाएगा, ठीक है। तो मतलब आप जिसको भी पकड़ोगे उसको 2 साल तक जेल में रहना ही पड़ेगा, चाहे वो सही ढंग से किसी सही रीजन की वजह से अरेस्ट हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये बहुत गलत था। मेनली बच्चों, जैसे राज यहाँ पे पूछ रहे हैं कि मैम इसका एम क्या था, क्यों रॉलेट एक्ट लाई गई थी, तो यार ब्रिटिश गवर्नमेंट को ये पता था कि ये ना जो इंडियंस हैं इनके अंदर एक राष्ट्र भाव पैदा हो रहा है, इनको हमसे आजादी चाहिए, और ये जो भाव है ये सारे पॉलिटिकल नेता लोग लेकर आ रहे हैं। तो उनका मेन उद्देश्य यही था कि इन सभी को पकड़ो और इन सबको जेल में डाल दो, और यही उनको जो है इस एक्ट के द्वारा आजादी भी मिल जाती है। अब गांधी जी को बड़ा गुस्सा आता है कि भाई ऐसे कैसे, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं बच्चों होता क्या है। Alarmed by the popular upsurge, scared that the lines of communication, railways, telegraph would be disrupted, British decided to clamp down nationalists. Local leaders picked up from Amritsar. Mahatma Gandhi was barred from entering Delhi. अब ये रॉलेट एक्ट लेकर आते हैं, इनको फिर डर लग जाता है। इनको लगता है कि यार रॉलेट एक्ट के आने की वजह से अब इंडियंस गुस्सा हो जाएंगे, अब ये लोग हो सकता है कि हड़ताल वड़ताल कर दें, हमारी रेलवे लाइन को ठप करना पड़े हमें, हमारी टेलीग्राफ सर्विसेज बंद हो जाए, तो फिर हम लोग एक जगह से दूसरी जगह कम्यूट कैसे करेंगे, एक जगह से दूसरी जगह अपना सामान कैसे पहुंचाएंगे, तो इनको ये टेंशन होने लग जाती है। तो ये कहते हैं कि यार अब ये भी हम अफोर्ड नहीं कर सकते, तो अब हम ये जितने नेशनलिस्ट लोग हैं ना इन सबको पकड़ेंगे और इन सबको रोकेंगे, ठीक है, इनको फिर से हम हड़काएंगे। तो बच्चों ये जितने लोकल लीडर्स होते हैं, लोकल पॉलिटिकल लीडर्स जो इस टाइम पे नेशनलिज्म की बात कर रहे थे, आज़ादी की बात कर रहे थे, उन सभी को अमृतसर से उठा लिया जाता है। गांधी जी को दिल्ली एंटर करने से रोक दिया जाता है। 10 अप्रैल को अमृतसर में जो पुलिस थी उसने एक पीसफुल प्रोसेशन चल रहा था लोगों का, लोग शांति से खड़े होके बस मतलब खड़े थे यार पीसफुली, किसी को कोई मार धाड़ नहीं रहा था। उस पीसफुल प्रोसेशन पे ये लोग गोलियां चला देते हैं। अब क्योंकि पीसफुल प्रोसेशन पे गोलियां चलाते हैं तो हमारे इंडियंस भी चुपचाप बैठने वाले नहीं हैं। इंडियंस क्या करते हैं बच्चों, इंडियंस फिर जो है एक तरीके से banks, post offices, railway stations, ये जितनी भी जगहें होती हैं जो कि ब्रिटिश गवर्नमेंट की जगहें होती हैं, बैंक क्या है सरकार का है, पोस्ट ऑफिस सरकार का, रेलवे स्टेशन सरकार का, तो जितनी भी चीजें सरकार को एक तरीके से डिपिक्ट कर रही होती हैं, हमारे इंडियंस जाके उन्हीं जगहों पे हमला कर देते हैं, ठीक है, उन्हीं जगहों पे हमला कर दिया जाता है। तो लाइक्स जो है एक बारी बच्चों यहाँ पर लाइक्स बढ़ जाने चाहिए, क्योंकि आप लोग देख पा रहे हो कि इंडियंस जो है बच्चों, ऑल्दो हम इंडियंस ब्रिटिशर्स जितने पावरफुल नहीं थे, ऑल्दो हम इंडियंस के पास उतना ज्यादा ना तो पैसा था, ना तो पावर थी, ना तो हथियार थे, लेकिन फिर भी हम किसी से डरते नहीं थे शुरू से ही। अगर वो हम पे वार करेंगे ना तो हम भी डरते नहीं हैं, हम भी उन पे वार करेंगे उल्टा कि आपने हमारे लोगों को क्यों मार दिया, आपने हमारे लोगों पे कैसे गोलियां चला दी, राइट। सो तब से ही ना इंडियंस बेखौफ एकदम उस जज्बे के साथ यहाँ पे लड़ाई कर रहे थे कि कैसे भाई कैसे। तो यहाँ पर यही सब चलता रहा। और बच्चों ये सब चीजें ब्रिटिशर्स द्वारा देखी नहीं जा रही थी। ब्रिटिशर्स कह रहे थे अब किसी भी तरह से हमें इन नेशनलिस्ट लोगों को रोकना है, किसी भी तरीके से हमें नेशनलिस्ट लोगों को सबक सिखाना है। तो बच्चों अमृतसर के अंदर मार्शल लॉ लगा दिया जाता है और जनरल डायर को कमान सौंप दी जाती है। मार्शल लॉ का मतलब है मिलिट्री का रूल, आर्मी का रूल, ठीक है। तो बच्चों यहां पर आप लोगों को समझ में आया होगा कि क्या चल रहा है, क्या क्या हो रहा है, ठीक है। रॉलेट एक्ट आई, रॉलेट एक्ट ने ये बोला कि हम लोग किसी भी पॉलिटिकल प्रिजनर को डिटेन कर लेंगे बिना किसी ट्रायल के दो साल तक, तो किसी को भी जेल में दो साल तक रख सकते हैं। गवर्नमेंट को ये पावर मिल गई। गुस्सा हो गए नेशनलिस्ट, नेशनलिस्ट हमला कर रहे हैं, वहां से ब्रिटिशर्स हमला कर रहे हैं, वहां से नेशनलिस्ट हमला कर रहे हैं, वहां से ब्रिटिशर्स हमला कर रहे हैं, हमला हमला चलता जा रहा है दोनों ही साइड से। लेकिन बच्चों फिर फाइनली अमृतसर के अंदर मार्शल लॉ को लगा दिया गया और जनरल डायर को कमान सौंप दी गई। अब क्या होगा बच्चों, आप सभी को इस इंसिडेंट के बारे में पता है, हर कोई इस इंसिडेंट को जानता है। जलियांवाला बा-, बाग इंसिडेंट, जलियांवाला बाग मैसेकर, जो कि भारत के इतिहास में एक काफी बुरा दिन माना जाता है। अमृतसर के अंदर बच्चों हम लोग देखते हैं कि तेरह अप्रैल, तेरह अप्रैल की बात है, तेरह अप्रैल 1919 की बात है, if I am not wrong, ठीक है। तो अमृतसर के अंदर हम लोग देखते हैं बच्चों की जलियांवाला बाग एक ऐसी गार्डन टाइप की जगह थी, वहां पर बहुत से लोग इकट्ठे हुए थे, ठीक है। कुछ लोग इस सिटी के, अमृतसर सिटी के बाहर से आए थे, ठीक है, बहुत से विलेजर्स थे और वो अमृतसर आए थे। उस दिन बैसाखी का दिन होता है, तो पंजाबी जितने लोग हैं उनको ये पता होगा कि बैसाख, बैसाखी की जब हम बात करते हैं तो एक बहुत बड़ा त्योहार है पंजाब के अंदर, पंजाब का एक रीजनल फेस्टिवल है, ठीक है। तो बैसाखी का दिन था, बहुत से लोग बैसाखी का मेला अटेंड करने आए हुए थे जलियांवाला बाग में, बहुत से लोग वहां पर एक पीसफुल प्रोसेशन करने के लिए आए हुए थे, पीसफुली इकट्ठे हुए थे। लेकिन बच्चों होता क्या है यहाँ पर, इन लोगों को ये पता नहीं था कि मार्शल लॉ जैसी कोई चीज अमृतसर में लगी हुई है, कि मिलिट्री का कोई शासन यहाँ पर चल रहा है। हम लोग देखते हैं कि जनरल डायर इस एरिया में घुसते हैं, जितने एग्जिट पॉइंट्स थे उनको ब्लॉक करते हैं और लोगों के ऊपर गोलियां दागनी चालू कर देते हैं। जितने लोग वहां पे मासूम औरतें, बच्चे, बुढ़े जो भी थे, हर किसी को मार दिया जाता है, बहुत बेरहमी से मार दिया जाता है। तो बहुत ही ज्यादा बुरे तरीके से हम लोग यहाँ पर देखते हैं बच्चों कि एक एक इंसान को, जितने एग्जिट गेट्स को ब्लॉक कर लिया गया, सभी लोगों के ऊपर गोलियां दाग दी गई जनरल डायर द्वारा और उनकी सेना द्वारा। और, अ, आप खुद सोच सकते हैं, पता है मैंने लाइक अगर आप कभी जलियांवाला बाग गए होगे, वहां पर ना एक कुआं है और, अ, ये बोला जाता है कि बहुत से लोग ऐसे थे जो कहते थे कि हम ब्रिटिशर्स के हाथ नहीं मरना चाहते, और उन लोगों ने खुद से कुएं में कूद के जान दे दी थी। वहां पे आज तक जो बिल्डिंग पीछे है या वो है, वहां पे आज तक बच्चों खून के निशान हैं उन लोगों के जो कि जलियांवाला बाग इंसिडेंट में मरे थे। तो खून के निशान आज तक है। बहुत से लोगों ने खुद से कुएं में कूद के अपनी जान दे दी थी कि हमें ब्रिटिशर्स के हाथों नहीं मरना है। तो आप खुद से सोच सकते हो कि कितना बुरा वो ये इंसिडेंट रहा है। और जब जनरल डायर से पूछा जाता है कि यार आपने ऐसा क्यों करा, आपने ये इतनी मतलब इतनी बेरहमी क्यों मचाई, इतना आतंक क्यों मचाया, तो वो बोलते हैं कि मैं तो एक मॉरल इफेक्ट लाना चाहता था और सत्याग्रही के दिमाग में एक टेरर और ऑ की फीलिंग क्रिएट करना चाहता था, डर क्रिएट करना चाहता था।
हाँ जी बिल्कुल सही बोल रहे हो आप अनूप, वहां पर सिर्फ एक ही एग्जिट गेट था, उस एक एग्जिट गेट को भी ब्लॉक कर लिया था और पूरी जगह पर गोलियां दागनी चालू कर दी थी। तो बच्चों यहाँ पे जनरल डायर बोलते हैं कि नेशनलिस्ट काफी हवा में उड़ रहे हैं ना, तो इन सभी के मन में डर मैं फैलाना चाहता था और उन्हें बताना चाहता था कि देख लो भाई, अगर तुम लोग हमसे बेरहमी से आ, मतलब हमारे साथ अगर ये सब करोगे या हमारे खिलाफ कुछ भी करने की कोशिश करोगे तो ये तुम्हारा हश्र होगा। तो लोगों को मैं मॉरली सुधारना चाहता हूं कि अगली बारी जो है ये सब मत करना, अगली बारी ये कोशिश भी मत करना हमारे खिलाफ जाने की, ठीक है। So this is what he was telling. काफी गलत हुआ बच्चों, आज तक जो है हम इस पर्टिकुलर इंसिडेंट को मोन करते हैं। आज देखिए अब क्या है, Mahatma Gandhi now felt the need to launch a broad based movement in India. No such movement could be organized without bringing the Hindus and the Muslims closer together. Therefore, he took up the Khilafat issue. अब ये चीज समझनी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए बच्चों, अब गांधी जी को लग रहा था कि कब तक हम ऐसे ही छोटे स्केल पे ऐसे लड़ते रहेंगे कि वो हमें मार रहे हैं, हम उनके पोस्ट ऑफिस पे अटैक कर रहे हैं, फिर वो हमें मार रहे हैं और हम कभी भी ऐसे मुकाबला कर ही नहीं सकते। इतने छोटे छोटे स्केल पे अगर हम लड़ते रहेंगे, कोई अमृतसर में लड़ रहा है, कोई दिल्ली में लड़ रहा है, कोई कहीं लड़ रहा है, तो ऐसे तो यार कुछ होगा ही नहीं, है ना। तो इस वजह से गांधी जी बोलते हैं कि हमें अब एक ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट की जरूरत है। ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट समझते हो कि हमें बहुत सारे लोगों को इकट्ठा करने की जरूरत है, एक ब्रॉड लेवल पे हमें जो है एक आंदोलन की जरूरत है जहां पर हम ब्रिटिशर्स के खिलाफ जा सके। और ऐसा कोई भी आंदोलन तब तक पॉसिबल नहीं है जब तक हिंदू और मुसलमान दोनों जो हमारे आ, हम बोल सकते हैं रिलीजियस ग्रुप्स हैं वो साथ में ना आ जाए। दोनों जब तक साथ में नहीं आएंगे तब तक हम लोग ऐसी कोई भी मूवमेंट को ऑर्गेनाइज नहीं कर सकते हैं। बच्चों आप मानते हो कि नहीं इस बात को? जब तक हिंदूज और मुस्लिम साथ में नहीं आएंगे तब तक एक ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट ऑर्गेनाइज नहीं हो सकती। और इसी वजह से बच्चों गांधी जी खिलाफत इशू को पकड़ते हैं। अब यहां पर क्वेश्चन लिख लीजिए कि what was the Khilafat issue, very important question, note down कर लीजिए इसको। What was the Khilafat issue. अब बच्चों होता क्या है कि जब हमारी वर्ल्ड वॉर खत्म होती है, वर्ल्ड वॉर के खत्म होने के बाद ऐसे रूमर्स फैलने लगते हैं, ऐसी अफवाहें उड़ने लगती हैं कि जो इस्लामिक धर्म के लीडर हैं, स्पिरिचुअल लीडर जो हैं, यानी कि खलीफा, खलीफा कौन थे? जो इस्लामिक जो रिलीजन है उसके लीडर थे, ठीक है, एक स्पिरिचुअल लीडर थे, ऐसे रूमर्स उड़ने लगते हैं कि उन पे ना एक बहुत ही हार्श पीस ट्रीटी लगने वाली है, उनके ऊपर एक हार्श पीस ट्रीटी जो है वो लागू होने वाली है, जिससे कि उनकी पावर्स को छीन लिया जाएगा। अब जितने भी इस्लामिक धर्म के लोग होते हैं, जितने भी मुसलमान होते हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड, उनको ये चीज़ अच्छी नहीं लग रही थी कि हमारे जो लीडर है उनके ऊपर ये हार्श पीस ट्रीटी लगने वाली है। So they were definitely against it. और ये ट्रीटी लगा कौन रहा था? अंग्रेज ही लगा रहे थे। तो सबका एक तरीके से हिंदुओं के दुश्मन भी अंग्रेज ही थे और मुसलमानों के दुश्मन भी यहाँ पर ब्रिटिशर्स ही थे, क्योंकि उनको लग रहा था कि ब्रिटिशर्स ही हैं जो कि खलीफा के ऊपर ये हार्श पीस ट्रीटी लगाने वाले हैं। और बच्चों गांधी जी को ये मुद्दा मिल जाता है कि यार अब हम, अब हम क्या है, अब हम क्या करेंगे, अब हम इनको एक तरीके से शामिल करेंगे अपने साथ में। तो हम लोग देखते हैं बच्चों की हार्श पीस ट्रीटी साइन करने की जब बातें की जाती हैं तो दो भाई होते हैं, क्या आप उन दोनों भाई का नाम जानते हो? मोहम्मद अली और शौकत अली, ठीक है। सो they started touring, वो लोग जो है इसी की बात कर रहे थे कि किस तरीके से हम लोग खिलाफत इशू के साथ डील कर सकते हैं, खिलाफत कमेटी बनाई जाती है इस इशू के साथ डील करने के लिए इंडिया के अंदर। लेकिन फिर हम देखते हैं बच्चों कि गांधी जी जो है इस इशू को टेकअप करते हैं, खिलाफत इशू लेकर आते हैं और बोलते हैं कि हम खिलाफत इशू को नॉन कोऑपरेशन के साथ मर्ज करेंगे। अब बात यहाँ पे आ रही है कि नॉन कोऑपरेशन क्या है। तो गांधी जी ने क्या डिसाइड करा कि जो खिलाफत इशू है इसको हम अपने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के साथ में जोड़ लेंगे, एक साथ में मूवमेंट स्टार्ट करेंगे और इस मूवमेंट के थ्रू होगा क्या कि हम एक तरीके से हमारे हिंदूज और मुस्लिम्स को साथ में ला पाएँगे। जुगाड़ू थे गांधी जी, हाँ है तो सही, जुगाड़ू तो मान सकते हो, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पर गांधी जी बात करते हैं नॉन कोऑपरेशन की। नॉन कोऑपरेशन का क्या मतलब होता है? असहयोग। अब बच्चों असहयोग का क्या मतलब है? गांधी जी अपनी किताब हिंद स्वराज में बोलते हैं कि आज तक अंग्रेजों का जो शासन भारतवासियों पर चल रहा है वो इस वजह से चल रहा है क्योंकि हम लोग उनके साथ कोऑपरेट कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग उनका समर्थन कर रहे हैं, ठीक है। देखो अंग्रेजों ने स्कूल खोले हैं, हमारे बच्चे वहाँ जाके पढ़ रहे हैं। अंग्रेज हमसे टैक्स मांगते हैं, हम उनको टैक्स देते हैं। अंग्रेज जो है हमको बोलते हैं कि यार आ, नौकरी करने के लिए हमारे इंस्टीट्यूशंस में आओ, तो हमारे जो है बहुत से लॉयर्स वहाँ पे वकालत कर रहे हैं उनके कोर्ट्स में, हमारे बहुत से टीचर्स उनके स्कूलों में पढ़ा रहे हैं, उनका, उनके जो ब्रिटेन से कपड़ा आ रहा है हम उस कपड़े को खरीद रहे हैं, उसको पहन रहे हैं। तो एक तरीके से बच्चों हम उनके शासन को एक्सेप्ट कर रहे हैं, हम उनके साथ उनका सहयोग कर रहे हैं। और गांधी जी यही बोल रहे थे, गांधी जी बोल रहे हैं कि क्योंकि हम ब्रिटिशर्स का सहयोग कर रहे हैं, that is the reason That is the reason कि उनका शासन भारत में चल रहा है। अगर हम उनका सहयोग करना छोड़ देंगे, अगर हम उनके साथ कोऑपरेट करना छोड़ देंगे, तो एक साल के अंदर अंदर स्वराज आ जाएगा। स्वराज मतलब अपना खुद का राज, भारत लोग, भारत के लोगों का खुद का राज आ जाएगा। ठीक है, so this is what he was talking about. आपको ये आइडिया समझ में आया है यहाँ तक? जिस जिसको समझ में आया है फटाफट से वीडियो को लाइक करेंगे हम लोग। आ, तो बच्चों यहाँ पर फटाफट से लाइक्स जो है, लाइक का टारगेट मैं बढ़ाती जाऊंगी, लेकिन अगर बच्चे हमारे साथ जुड़ते जाएंगे तो लाइक का टारगेट बढ़ाने में और ज्यादा मजा आएगा। तो सबसे पहला यहाँ पर हम उस टॉपिक पे आने वाले हैं बच्चों, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस पूरे चैप्टर का, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। दो टॉपिक हमें कवर करने हैं ना जो मेजर हैं, एक नॉन कोऑपरेशन, एक सिविल डिसोबीडियंस। ठीक है, अभी हम नॉन कोऑपरेशन पे आने वाले हैं। फटाफट से हम देखेंगे नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को, लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे को बताएंगे कि क्या आप लोगों को बात समझ में आई है। फटाफट से ये लाइक्स जो हैं बीस के ऊपर चले जाने चाहिए। जल्दी जल्दी से जिस जिसने वीडियो को लाइक नहीं करा है बच्चों, लाइक करने में क्या जा रहा है, फटाफट से लाइक कर दो। ठीक है, ऑल राइट, ठीक है, हाँ बहुत बढ़िया। चलिए, तो ये आइडिया सभी को समझ में आया है। हिंद स्वराज में गांधी जी ने बोल दिया कि अंग्रेजों का शासन भारत में इसलिए चल रहा है क्योंकि हम लोग उनके साथ कोऑपरेट करते हैं। अगर हम उनके साथ कोऑपरेट करना छोड़ देंगे तो एक साल के अंतर्गत जो है उनका शासन खत्म हो जाएगा। अब कैसे नहीं करना है कोऑपरेट, स्टेजेस में हम लोग इस मूवमेंट को अनफोल्ड करेंगे। जैसे कपड़ा होता है उसको अनफोल्ड करते हो ना आप धीरे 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 धीरे, तो वो भी यही बोल रहे हैं कि एकदम से सब कुछ नहीं कर देना, धीरे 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 कोऑपरेशन अपनी उनके साथ तोड़नी है। In case the government used repression, a full civil disobedience campaign would be launched. और गांधी जी ये भी बोलते हैं कि हम ये जो मूवमेंट है ये बिल्कुल शांतिपूर्वक करेंगे, और अगर जो अंग्रेजों की सरकार है उसने हमें दबाने की, धमकाने की, मारने की कोशिश करी तो हम एक और बड़ी मूवमेंट यानी कि एक full fledged civil disobedience movement को चालू कर देंगे। हमें फिर बोलना मत कुछ, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट आ जाएगी फिर। ठीक है, ठीक है, ऑल राइट। देखिए अब क्या होता है, तो हम लोग देखते हैं कि गर... ओहो, हम लोग देखते हैं बच्चों की गर्मी जो थी, गर्मी का जो टाइम था 1920 के दौरान, तो गांधी जी शौकत अली के साथ भारत के जो है भ्रमण पर निकलते हैं, टूर कर रहे होते हैं, लोगों की समस्याओं को समझ रहे होते हैं, लोगों को नॉन कोऑपरेशन के बारे में बता रहे होते हैं, जागरूक कर रहे होते हैं। सितंबर और दिसंबर के बीच में कांग्रेस के अंदर, कांग्रेस पार्टी के अंदर एक टसल चलता है, एक लड़ाई चलती है, क्योंकि सारे लोग नहीं मान रहे थे। पहली बात तो लोग ये नहीं मान रहे थे कि हमें नॉन कोऑपरेशन चालू करना चाहिए। उनको लग रहा था कि यार फिर तो हमें इलेक्शन में भी पार्ट लेने का मौका नहीं मिलेगा। फिर कुछ लोग ऐसे थे वो कह रहे थे कि यार हम खिलाफत मूवमेंट को नहीं साथ में नहीं लाना चाहते, उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे। तो बहुत ज्यादा ना लड़ाई झगड़े चलते हैं कांग्रेस के अंदर ही। कुछ लोग कहते हैं कि यार हमें मूवमेंट करनी है, कुछ कहते हैं मूवमेंट नहीं करनी, कुछ कहते हैं कि यार खिलाफत मूवमेंट साथ में नहीं आना चाहिए, कुछ कहते हैं आ जाए तो दिक्कत नहीं है। तो एक वही जो है बहुत ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट चल रही थी। At the Congress session at Nagpur in December 1920, compromise was worked out and the non-cooperation program was adopted. अब बच्चों यहाँ पर मार्क कर लीजिए स्टार मार्क, ठीक है। स्टार मार्क करके आपको क्या मार्क करना है, ये वाले कांग्रेस सेशन की बात हो रही है। तो जो कांग्रेस सेशन था नागपुर का, कब था? दिसंबर 1920 में। वहां पर एक compromise was worked out, compromise was worked out. बच्चों लोग जो है अब मान जाते हैं एट the end कि ठीक है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चालू करेंगे और साथ ही में खिलाफत मूवमेंट के साथ में चालू करेंगे। खिलाफत मूवमेंट और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट एक ही आंदोलन बनेगा जिसमें हिंदू मुसलमान साथ में जो है मिलकर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने वाले हैं, ठीक है, संघर्ष करने वाले, लड़ने नहीं वाले बट संघर्ष जरूर करने वाले हैं, ठीक है। वैष्णवी थोड़ा सा वेट कीजिए बच्चे, स्वराज पार्टी के बारे में अभी हम देखने वाले हैं, थोड़े टाइम में देखेंगे, ठीक है। अभी आपको बताऊंगी क्या है स्वराज पार्टी। चलो ठीक है, तो अभी जो है मामला सुलझ गया है थोड़ा सा, कांग्रेस के अंदर लोग सहमत हो गए हैं कि ठीक है भाई नॉन कॉपरेशन ले आओ और चालू करते हैं नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को। तो बच्चों हमारी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चालू होती है अलग-अलग जगहों में, पूरे भारत में ये मूवमेंट फैलती है। सबसे पहले ये मूवमेंट कहां पर हम लोग देखने वाले हैं, मूवमेंट इन द टाउन्स की हम लोग बात करने वाले हैं, शहरों की बात करेंगे कि शहरों में ये मूवमेंट किस हिसाब से फैल रही थी। चलिए, तो होता क्या है, यहाँ पे आप ही की तरह बच्चे थे, मिडिल क्लास लोग सबसे ज्यादा पार्टिसिपेट करते हैं जो कि शहरों में रह रहे होते हैं, ऑब्वियस सी बात है यार, मिडिल क्लास लोग ही तो शहर में रहते हैं, तो मिडिल क्लास लोग ही हिस्सा लेना शुरू करते हैं नॉन कोऑपरेशन में। तो बच्चों लोग जो है अब कोऑपरेट नहीं करना है अंग्रेजों के साथ, अभी तक जितना सहयोग है उसको तोड़ देना है, ब्रेक कर देना है। तो बहुत से बच्चे सरकारी स्कूल से छोड़कर अपने घर पर आ गए, बहुत से हेडमास्टर्स, टीचर्स, उन्होंने इस्तीफा दे दिया, लॉयर्स ने अपनी लीगल प्रैक्टिसेस को छोड़ दिया, तो लॉयर्स ने बच्चों वकालत करनी छोड़ दी कि ये तो गवर्नमेंट का वो है, ये तो गवर्नमेंट के क्या बोलते हैं कोर्ट्स हैं, छोड़ देंगे भाई, नहीं आएंगे, ठीक है। तो सब अपना काम धंधा छोड़ के घर आ जाते हैं सरकारी दफ्तरों से, और साथ ही में बच्चे भी पढ़ाई लिखाई छोड़ के घर आके बैठ जाते हैं। Council elections were boycotted in most provinces except Madras. बच्चों साथ ही में क्योंकि इलेक्शंस भी ब्रिटिशर्स करवाते थे तो इलेक्शंस को भी बॉयकॉट किया जा रहा था, इलेक्शंस का भी बहिष्कार किया जा रहा था, कोई हिस्सा नहीं ले रहा था। लेकिन एक जगह ऐसी थी, एक एक्सेप्शन है, मद्रास। मद्रास की जो प्रोविंस थी वहां पर इलेक्शन होता है। अब ये वाला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट डाउन करेंगे।
कि why the council elections were boycotted everywhere except Madras, कि सिर्फ मद्रास के अलावा हर जगह काउंसिल इलेक्शंस को बॉयकॉट करा गया था, मद्रास में क्यों नहीं किया गया था? तो ये चीज आपको बतानी है, ठीक है। और मैं अभी आपको बताऊंगी कि रीजन क्या था। तो मद्रास के अंदर बच्चों एक पार्टी थी जिसका नाम था जस्टिस पार्टी, और ये जो जस्टिस पार्टी थी ये पार्टी नॉन ब्राह्मण्स की पार्टी थी, यानी कि इस पार्टी के जो मेंबर्स थे वो नॉन ब्राह्मण लोग थे। अब यार जो इंसान ब्राह्मण नहीं है उस समय पे, उसके लिए एक बड़ी बात होती थी, राइट। पॉलिटिकल पावर को गेन करना एक बहुत बड़ी बात हुआ करती थी हर उस व्यक्ति के लिए जो कि नॉन ब्राह्मण था उस समय पर, क्योंकि कास्ट सिस्टम जो जातिवाद था काफी ज्यादा फैल रखा था भारत के अंदर। सो जो लोग ब्राह्मण नहीं थे वो डेफिनेटली ये चाहते थे कि उनको भी पॉलिटिकल रूप में, राजनीतिक रूप में पावर मिले, वो लोग भी कभी जो है जीत सके, वो लोग भी कभी पॉलिटिक्स के अंदर अपना रुतबा कायम कर सके। तो इस वजह से बच्चों जो जस्टिस पार्टी के लोग होते हैं वो इलेक्शंस को बॉयकॉट नहीं करते, ठीक है, बाकी लोग कर देते हैं। आगे देखो क्या होता है। Foreign goods boycotted, liquor shops picketed, foreign cloth burnt. जितना भी बाहर से फॉरेन का सामान आ रहा था उसको लोग खरीद नहीं रहे थे। लिकर शॉप्स यानी कि शराब की जितनी भी दुकानें थी वहां पर पिकेट करना चालू कर दिया था लोगों ने। पिकेट करने का क्या मतलब है बच्चों? पिकेट करना is a form of protest. एक प्रोटेस्ट करने का तरीका होता है जहां पर आप किसी भी दुकान के एंट्री गेट्स को ब्लॉक कर लेते हो, ठीक है। मतलब इस ऐसे तरीके का प्रदर्शन है जहां पर आप एंट्री गेट्स ब्लॉक करके खड़े हो जाते हो कि किसी को हम घुसने नहीं देंगे, कुछ खरीदने नहीं देंगे, बाहर नहीं निकलने देंगे, all of that. Foreign cloth, बाहर से जितना भी कपड़ा बन के भारत के अंदर आ रहा था उसको जलाया जा रहा था, उसको बड़ी बड़ी बॉन फायर्स में आग लगा लगा कर ध्वस्त किया जा रहा था। हम देखते हैं बच्चों, कपड़ा तो जलाया जा रहा है, तो ब्रिटिशर्स भी क्यों कपड़े को भिजवाएंगे इंडिया में कि जला दो, नहीं, हाँ इससे इस, इससे आग सेको। तो इसी वजह से बच्चों जो फॉरेन क्लॉथ का इंपोर्ट था, यानी कि बाहर से जो फॉरेन का कपड़ा आता था उसका इंपोर्ट भी आधा हो गया। 1921 से लेके 1922 तक एक साल में ही आधा हो गया import. In many places the merchants and traders also refuse to trade in foreign goods और फाइनेंस the foreign trade. बहुत सी जगहों में जो व्यापारी लोग होते हैं वो कहते हैं कि यार ना तो हम फॉरेन गुड्स का ट्रेड करेंगे, ना तो व्यापार करेंगे और ना ही हम पैसा लगाएंगे फॉरेन ट्रेड पे। तो उन्होंने भी वो चीज रोक दी। उसी के साथ साथ हम लोग देखते हैं बच्चों, जैसे जैसे ये बॉयकॉट मूवमेंट फैलने लगता है, लोग जो हैं बाहर से आए हुए कपड़े को डिस्कार्ड करते हैं और अपने भारत का जो बना हुआ कपड़ा है यानी कि खादी, उसको पहनने लगते हैं, जिस वजह से हमारी जो इंडियन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज होती है, इंडियन हैंडलूम्स होते हैं, उनकी प्रोडक्शन बढ़ जाती है क्योंकि उनके कपड़े की डिमांड बढ़ जाती है। लेकिन प्रॉब्लम थी, तो आपने देखा क्या क्या हो रहा है, शहरों के अंदर मिडिल क्लास लोगों ने हिस्सा लेना चालू करा है, बच्चों ने स्कूल छोड़ दिए हैं, लोगों ने अपनी जॉब से इस्तीफा दे दिया है, लोग घर पे बैठ गए हैं आकर, साथ ही में फॉरेन गुड्स को यूज नहीं कर रहे हैं, ट्रेड में हिस्सा नहीं ले रहे हैं, जला रहे हैं फॉरेन के कपड़े, कपड़ा जो आ रहा है उसको, ठीक है। धीरे धीरे लोग अपने खुद का जो इंडियन मेड कपड़ा है उसको पहनना उन्होंने चालू कर दिया है। लेकिन बच्चों इससे बहुत बड़ी प्रॉब्लम भी हो रही थी। क्या प्रॉब्लम हो रही थी किसी को पता है? पानी पी लें? क्या प्रॉब्लम हो रही थी? हम्म, क्या प्रॉब्लम हो रही थी? यहाँ प्रॉब्लम नहीं लिखी है, प्रॉब्लम बताएंगे। बड़े चौड़ में स्कूल कॉलेज छोड़कर आए थे। अमन ने बिल्कुल सही जवाब दिया है ma'am, but there was no alternative. बच्चे स्कूल छोड़कर आ गए, टीचर्स ने स्कूल से अपनी जॉब से इस्तीफा दे दिया, लॉयर्स ने अपनी लीगल प्रैक्टिसेस छोड़ दी, बट यार इन लोगों को आफ्टर अ पॉइंट रियलाइज होता है कि ये क्या करा हमने, क्या कोई दूसरा हमारा इंडियन स्कूल है, क्या कोई इंडियन कॉलेज है, क्या कोई ऑल्टरनेटिव इंस्टीट्यूशन है जहां हमको नौकरी मिलेगी, जहां हम पढ़ लिख पाएंगे? तो ऐसा नहीं था, कोई ऑल्टरनेटिव ही नहीं था, उसकी जगह पर कोई इंस्टीट्यूशन ही नहीं था जहां पर वो जाके पढ़ लिख सके या नौकरी कर सके। और कोई इंसान कितने दिन तक बिना पढ़े लिखे या बिना स्कूल जाए या बिना काम करे रह सकता है, कब तक रह सकता है बच्चों? तो there was a big problem. लोग बहुत जोश जोश में उन्होंने होश खो दिए थे, पहले तो छोड़ छाड़ कर आ गए थे, लेकिन जब उन्हें ये पता चला कि यार कोई ऑल्टरनेटिव इंडियन इंस्टीट्यूशन तो है ही नहीं, तो लोगों को वापसी अपनी जॉब्स पे जाना पड़ा, लोगों को वापसी उन्हीं स्कूल में जाना पड़ा जहां से वो मना करके आए थे, ठीक है। They had to go back to those institutions, they had to do it, ठीक है। फिर क्या होता है, एक और दिक्कत थी, आपने बड़े जोश जोश में बाहर से कपड़े को तो जला डाला, फिर आप कह रहे हो कि हम खादी खरीदेंगे, बट खादी कौन खरीदेगा? जो बहुत अमीर इंसान होगा ना, सिर्फ वही खादी खरीद सकता था। जो एक गरीब इंसान है वो खादी का कपड़ा खरीद भी नहीं सकता था, क्योंकि खादी का कपड़ा इतना ज्यादा महंगा था। It was that expensive, so people could not even buy that. समझ में आ रही है बात? ठीक है। सो लोगों को बाद में रियलाइज हुआ कि यार ये हमने क्या कर दिया, ये तो हमें, हम तो पागल हैं, हमने अपनी नौकरी छोड़ दी, कोई और जगह नहीं है नौकरी करने के लिए, वापस जाना पड़ा। हमने खादी कपड़ा खरीदना चालू करा, ये तो खरीद ही नहीं सकते भाई, इतना महंगा है। ब्रिटिश से तो वो जो इंडस्ट्री से बना हुआ कपड़ा आ रहा है वो तो बड़ा सस्ता है, मास प्रोड्यूस कपड़ा है वो तो। तो बच्चों इसी वजह से people had to go back to their jobs, they had to go back to their schools, they had to go back to buying the foreign clothes that they once discarded and they once burnt. तो यहाँ टाई टाई फिस हो गई, टाउन्स में तो टाई टाई फिस हो गई है, ठीक है। जोश जोश में छोड़ा तो सब था, लेकिन अभी जो है खराब हो गई स्थिति। फिर क्या होता है, फिर एक और जगह की बात करते हैं हम लोग, rebellion in the country side. बच्चों कंट्री साइड का मतलब है गांव के एरिया में क्या हो रहा था। तो यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे अवध की बात। अवध कहाँ है? अवध आपको उत्तर प्रदेश में अवध दिख रहा है। अवध के अंदर पेजेंट्स का स्ट्रगल, किसानों का स्ट्रगल हम लोग देखेंगे। तो जो यहाँ के किसान थे इनको लीड कर रहे थे बाबा रामचंद्र। बच्चों बाबा रामचंद्र ये व्यक्ति हैं, थोड़े गुस्से में लग रहे हैं, लेकिन बाबा रामचंद्र खुद एक इंडेंट्योर्ड लेबर थे, यानी कि एक समय पर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इनको किसी दूसरे फॉरेन लैंड पे भेजा था प्लांटेशन पे काम करने के लिए। फिर ये भारत वापस लौटते हैं और फिर ये जो है बच्चों यहाँ के जितने पेजेंट्स होते हैं अवध के, उनको एक तरीके से उनके स्ट्रगल को, उनके संघर्ष को लीड करते हैं। बेसिकली हो क्या रहा था बच्चों, यहाँ पर अवध के अंदर हम लोग देखते हैं कि जितने किसान थे वो काफी ज्यादा परेशान थे, ठीक है। क्यों परेशान थे वो लोग? क्योंकि बच्चों उनको जो है बेगार करनी पड़ती थी और जमींदार के जो खेत होते थे वहां पर वो काम करते थे बिना किसी पेमेंट के, ठीक है। बेगार का मतलब होता है फोर्स्ड लेबर, जबरन उनसे काम करवाया जाता था, बिना किसी पेमेंट के उनसे काम करवाया जाता था लैंडलॉर्ड्स द्वारा, और बहुत ज़्यादा काम करवाया जाता था, पे भी नहीं किया जाता था। तो यहाँ के किसान बहुत ज़्यादा परेशान थे अपने लैंडलॉर्ड से। और साथ ही में इस पेजेंट मूवमेंट का उद्देश्य यही था, जितने किसान साथ में आए थे उनका उद्देश्य यही था कि हमसे जो रिवेन्यू लिया जा रहा है, कि हम जो ज़मीन पे काम कर रहे हैं उससे रिवेन्यू लिया जा रहा है, तो वो रिवेन्यू कम हो, बेगार खत्म हो जाए। साथ ही में जितने भी ऑपरेसिव लैंडलॉर्ड्स हैं जो हमसे जबरन काम करवा रहे हैं, हमें पैसा नहीं दे रहे, इनका सामाजिक रूप से सबके सब लोग बहिष्कार करें। और बच्चों ये लोग नाई धोबी बंद भी ऑर्गेनाइज करते हैं as a form of protest. नाई धोबी बंद का मतलब है कि नाई ने बाल वाल काटना, दाढ़ी काटना छोड़ दिया, धोबी ने कपड़े धोना छोड़ दिया। बड़े से बड़ा इंसान होगा, at the end of the day उसको बाल कटवाने तो नाई के पास ही जाना है, कपड़े धुलवाने तो धोबी के पास ही जाना है, पर उन्होंने अपना काम ही करना छोड़ दिया, वो कह रहे हम नहीं करेंगे, ठीक है। तो एक तरीके से बच्चे यहाँ पर पेजेंट मूवमेंट चलता है लैंडलॉर्ड्स और तालुकदार्स के खिलाफ, यानी कि जो लोग उनसे रेंट वगैरह की डिमांड करते थे, रिवेन्यू की डिमांड करते थे, बेगार उनसे करवाते थे, और नाई धोबी बंद वगैरह ये सारी चीजें ऑर्गेनाइज होती है। बेगार होता है फोर्स्ड लेबर। बाबा रामचंद्र बच्चों, बाबा रामचंद्र एक इंडेंट्योर्ड लेबर थे, यानी कि उनको एक समय पर बाहर किसी फॉरेन लैंड में भेजा गया था प्लांटेशंस के ऊपर काम करने के लिए ब्रिटिशर्स की, ठीक है। अभी वो वापस आ गए थे तो फिर वो इनको लीड कर रहे थे। फिर बच्चों यहाँ पे होता क्या है, कांग्रेस पार्टी को पता चलता है कि यार ऐसी कोई चीज है जो कि अवध में हो रही है, तो ये लोग वहां पहुंच जाते हैं। जवाहरलाल नेहरू जून 1920 में यहाँ पहुंच जाते हैं और अवध के गांव वगैरह में घूमने लगते हैं, जानने लगते हैं कि क्या स्थिति है, क्या चल रहा है।
अक्टूबर तक अवध किसान सभा, जिसको अवध किसान सभा भी बोलते हैं, उसको सेटअप करा जाता है, जिसको लीड कर रहे थे जवाहरलाल नेहरू, बाबा रामचंद्र और बाकी कुछ लीडर्स भी, ठीक है। So they were leading this. उसके बाद effort of the Congress was to integrate the Awadh peasant struggle into the wider struggle. Congress का यही एफर्ट था, कांग्रेस का यही उद्देश्य था कि हम लोग इस अवध पेजेंट स्ट्रगल को एक तरीके से जो हमारा वैसे स्ट्रगल चल रहा है नेशनल लेवल पे, जो संघर्ष चल रहा है, उसके साथ इंटीग्रेट करेंगे, उसके साथ शामिल करेंगे, ठीक है। तो वो इस स्ट्रगल को नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में शामिल करना चाहते थे बच्चों, इसलिए उन्होंने अवध किसान सभा बनाई थी। फिर होता क्या है, यहाँ पर मूवमेंट धीरे धीरे फैलने लगता है, तालुकदार वगैरह के घरों पर अटैक करने लगते हैं पेजेंट्स, बाजार में लूट मचाने लगते हैं, ठीक है। साथ ही में बहुत ज्यादा grain hoards were taken over. तो बाजार में लूट मचाने का मतलब है बच्चों, जैसे बाजार के अंदर ऐसे डाका मारने की बात है कि आपने जो है सामान वगैरह ऐसे पकड़ के ले आया, आप बहुत सारे जो अनाज है उसको लेकर आ गए, आपने मर्चेंट्स और तालुकदार जिनके खिलाफ आपको गुस्सा आ रहा था उनके खिलाफ आपने अटैक करा, उनके घरों पर अटैक करा। बहुत सी जगहों पे the local leaders told the peasants that Gandhi ji had declared that no taxes were to be paid and the land was to be redistributed among the poor. बहुत सी जगहों पे लोकल लीडर्स ने अपने आप से दावा कर दिया कि भाई देखो, गांधी जी ने बोल दिया है कि किसी को कोई टैक्स देने की जरूरत नहीं है और जो जमीनें होंगी अब वो गरीब लोगों के बीच में बंटने वाली हैं, सबको जमीनें मिलेंगी। पर क्या ऐसा हो रहा था? क्या बच्चों ऐसा होने वाला था? ये रूमर्स थे, ये नकली बातें थी, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला था। बट यहाँ पर लोगों ने अफवाहें इतनी फैला दी थी कि भाई गांधी जी ने बोल दिया है कि सबको अब टैक्स वैक्स देने की कोई जरूरत नहीं है, जमीन सबको मिलने वाली है। नकली बातें, अफवाहें, everything was a false hope जो दिया जा रहा था यहाँ लोगों को। समझिएगा बच्चों। अच्छा, अभी जैसे आपने इनकी, इनका देखा है स्ट्रगल, समझिएगा यहाँ पर बात क्या हो रही है। बात बड़ी सिंपल सी हो रही है, ठीक है, बात बड़ी सिंपल सी हो रही है कि हमारे जितने भी ये पेजेंट्स हैं, इन पेजेंट्स के हिसाब से स्वराज का मतलब क्या था? इन पेजेंट्स के हिसाब से स्वराज का मतलब ये था कि इनका जो रेवेन्यू डिमांड है वो कम हो जाए, बेगार खत्म हो जाए और सब जितने भी लैंडलॉर्ड्स हैं इनका बॉयकॉट हो जाए, इनको जमीनें मिल जाए, ठीक है। तो इनके लिए अपने स्वराज का या अपनी आजादी का मतलब अलग था। सिमिलरली ये लोग उसके साथ डील भी एक अलग तरीके से करते हैं, लूट मचाकर, ग्रेन्स को होल्ड करके, अटैक वटैक करके। तो this movement also got violent. यहाँ पर चीजें भी वायलेंट हो गई थी, हिंसक हो गई थी, जो गांधी जी बिल्कुल भी नहीं चाहते थे, है ना। अब देखो क्या होता है आगे।
अगला स्ट्रगल यहाँ पर आता है ट्राइबल्स का। ट्राइबल्स यानी कि बच्चों बहुत से लोग जो कि कैसे अपना जीवन यापन करते हैं, कैसे गुजारा करते हैं, through the forest produce, forest products के थ्रू, ठीक है। तो जितने भी ट्राइबल लोग होते हैं, हम लोग यहाँ पर कौन से ट्राइबल्स की बात करने वाले हैं, आंध्र प्रदेश के अंदर जो गुदैम हिल्स हैं वहां के ट्राइबल्स की हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है बच्चों। स्वराज होता है अपना राज, अपना राज्य। स्वराज का मतलब है आजादी, स्वराज का मतलब है खुद का शासन, किसी दूसरे का शासन हम पे नहीं, हमारा खुद का शासन, ठीक है। That is what Swaraj means, alright, ठीक है। अब देखिए ध्यान दीजिएगा बच्चों, ट्राइबल मूवमेंट यहाँ पे चलता है कहाँ पे, गुदैम हिल्स ऑफ आंध्र प्रदेश में। यहाँ पर ये फॉर्म ले लेता है एक मिलिटेंट गुरेला मूवमेंट का। सबसे पहले तो हम लोग समझते हैं कि क्या चल रहा है आंध्र प्रदेश के अंदर। तो जो गुदैम हिल्स का एरिया है, यहाँ पे बच्चों बहुत से ट्राइबल लोग रहते थे। जब ब्रिटिशर्स आते हैं तो वो ट्राइबल लोगों का जीना बहुत खराब कर देते हैं। क्यों? क्योंकि ट्राइबल लोग एक टाइम पर बच्चों जैसे जंगल से ही अपना जो है गुजारा किया करते थे, जंगल में फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स को बेचकर या फिर जंगल के प्रोडक्ट्स को कलेक्ट करके, एनिमल रेयरिंग करके, वहां पे खेती करके, that is how they use to spend their life, that is how they use to work, that is how they use to earn. लेकिन जब ब्रिटिश गवर्नमेंट आती है तो वो इन लोगों के जो घर बार है एक तरीके से नष्ट कर देती है, क्योंकि वो इन लोगों पे बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस लगाने लग जाती है कि आप लोग उस जंगल में ही नहीं जा सकते जहां से आप अपना गुजारा कर रहे थे, ठीक है। तो इन हिल पीपल, जो ये लोग यहाँ पे गुदैम हिल्स में रहते थे, इनका जो लाइवलीहुड था, इनका जो जीवन यापन था, उस पर खतरा आ गया था, वो अफेक्ट हो रहा था और उनके जो ट्रेडिशनल राइट्स थे, यानी कि जो जितने भी अधिकार इनके पास पहले थे, वो सब अब इनको नहीं दिए जा रहे थे। गवर्नमेंट जो है इनसे बेगार करा रही थी, वही फोर्स लेबर का काम कराने लग गई थी। तो सरकार इनको पकड़ पकड़ के जबरन जो है अपना काम कराया करती थी कि भाई कोई सड़क बननी है तो आ जाओ, तुम सड़क बनाओगे, ठीक है, कोई आ, तो बेफालतू में जो है जबरन उनसे काम कराया जा रहा था, उनके राइट्स उनसे छीन लिए गए थे, उनका जो है जीवन यापन उनसे छीन लिया गया था। और इस वजह से यहाँ पे जितने भी हिल पीपल थे दे रिवोल्टेड। ये लोग जो है बागी बन जाते हैं, ये लोग अंग्रेजों के खिलाफ रिवोल्ट करने लगते हैं। और कैसे रिवोल्ट करने लगते हैं? They started revolting through the militant guerrilla movement. बच्चों मिलिटेंट गुरेला मूवमेंट का मतलब है कि यार देखो, अभी जो ट्राइबल लोग थे इनके पास इतने तो कोई हथियार थे नहीं कि ब्रिटिशर्स गोली मारेंगे, इनके पास और और बेहतर गोलियां हैं कि ये वो दाग देंगे, ऐसा तो था नहीं। So they only had one way to revolt, that was छुप छुप कर। तो ये लोग क्या करते थे, जैसे जैसे ब्रिटिशर्स होते थे, अब उनसे इनको लड़ना है तो ये लोग पेड़ वेड़ पे छुप जाते थे, पेड़ पे छुप छुप के वार करते थे। तो that was the militant guerrilla movement, ठीक है।
ऑलराइट, तो ये चल रही थी। अब होता क्या है, यहाँ पे लीडर थे अल्लूरी सीताराम राजू, ये व्यक्ति इस मूवमेंट के लीडर हैं अल्लूरी सीताराम राजू। आपने देखा था पिछली वाली मूवमेंट जो थी पेजेंट्स की मूवमेंट, वहां पे लीडर थे हमारे बाबा रामचंद्र। चलिए अब अल्लूरी सीताराम राजू जी की बात कर लेते हैं। अल्लूरी सीताराम राजू बच्चों अपने एक बहुत, अपने आप में एक बहुत महान हस्ती। वो कहते थे कि मैं बुलेट शॉट्स भी सर्वाइव कर सकता हूँ, अगर मेरे को कोई गोली भी मार देगा तो मेरे को उससे कुछ होगा नहीं। वो कहते थे कि मेरे पास कुछ मैजिकल पावर्स हैं, कुछ जादुई शक्तियां हैं, मैं प्रिडिक्शन कर सकता हूँ, फ्यूचर प्रिडिक्शन कर सकता हूँ और ये सारी चीज़ें, लोगों को हील कर सकता हूँ मैजिकली, ऑल ऑफ दैट। ठीक है, तो एक काफ़ी अलग पर्सनैलिटी थे अपने आप में ही। अल्लूरी सीताराम राजू इस ट्राइबल मूवमेंट के लीडर थे। He talked of the greatness of Mahatma Gandhi, inspired by non-cooperation, persuaded people to wear khadi and give up drinking. Alluri Sitaram Raju Mahatma Gandhi से काफी ज्यादा प्रेरित थे। वो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का भी साथ देते थे और लोगों को बोलते थे कि तुम खादी पहनो, खादी का कपड़ा पहनो, पीना पाना छोड़ दो, ड्रिंकिंग भी छोड़ दो। But at the same time he believed that India could be liberated only by the use of force. लेकिन एक चीज जो वो नहीं मानते थे, किसकी? गांधी जी की, वो थी अहिंसा। गांधी जी हमेशा लोगों को अहिंसा की बात करते थे, नॉन वायलेंस की बात करते थे, बट अल्लूरी सीताराम राजू बच्चों यहाँ पर बात कर रहे थे वायलेंस की। वो कह रहे थे कि लड़ाई करे बिना, हिंसक हुए बिना हम कभी नहीं जीत सकते हैं। ठीक है, तो गांधी जी के हर चीज में यकीन मान लो, लेकिन अल्लूरी सीताराम राजू एक चीज के खिलाफ थे, वो थी अहिंसा। वो कहते थे हिंसक होने के अलावा हमारे पास कोई और चारा ही नहीं है। ठीक है, चलिए आगे देखिए। Gudem rebels attacked the police stations, attempted to kill the British officials and carried out guerrilla warfare for achieving Swaraj. तो जितने भी गुदेम रिबेल्स थे बच्चों, ये सारे बागी पुलिस स्टेशंस को अटैक करते हैं, ब्रिटिश ऑफिशियल्स को मारने की कोशिश करते हैं और अपना गुरेला वॉरफेयर कंटिन्यू करते हैं। वही पेड़ों के पीछे छुप छुप के ये लोग जंगलों में वार किया करते थे ब्रिटिश ऑफिशियल्स पर, और ये इसी तरीके से अपने स्वराज को, अपनी आज़ादी को अचीव करना चाहते थे। एंड में हम लोग देखते हैं होता क्या है, अल्लूरी सीताराम राजू को पकड़ लिया जाता है, उनको मार दिया जाता है 1924 में, लेकिन उस पूरे एरिया के अंदर आंध्र प्रदेश में बच्चों वो एक फोक हीरो की तरह बहुत फेमस हो जाते हैं। ठीक है, तो उनको आज तक लोग याद रखते हैं। आप जैसे आप लोगों ने बोला कि आर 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 मूवी में भी मेंशन किया गया है, दिखाया गया है, मैंने मूवी नहीं देखी है बट हाँ जी अशोक जी, आज पूरा चैप्टर पढ़ाएंगे हम लोग। ठीक है, पूरा चैप्टर आज ही कंप्लीट करेंगे, सो डोंट वरी।
अभी तो सिविल डिसोबीडियंस भी आएगा, बहुत मजा अभी चैप्टर में आगे आने वाला है। यहाँ तक बच्चों I hope आप लोगों को सारी बातें क्लियर हैं, राइट? जल्दी जल्दी से जोश ठंडा होता हुआ मुझे नहीं दिखना चाहिए, फटाफट से आ जाओ। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को हम लोग खत्म करते हैं, आगे बढ़ने वाले हैं फटाफट से। लेकिन मुझे बता दीजिए कि बिल्कुल जोश है, हाई है कि नहीं है? हाँ जल्दी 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 जल्दी। हाँ जी मयूर जय श्री राम, अनोनिमस जय श्री राम। अब तो जय श्री राम का ही टाइम आ गया है ना, धीरे धीरे काउंटडाउन हो रहा है, दशहरा आने वाला है, राइट? तो बहुत से बच्चे जो कि क्लास के स्टार्टिंग से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जैसे अभी मैं वैष्णवी को देख पा रही हूँ, वैष्णवी सुबह भी सारी क्लासेस में आई थी, ऐसे मुझे याद रहता है। कुणाल, पूना पैक्ट की बात करें, पूना पैक्ट में अभी टाइम है, पूना पैक्ट में अभी टाइम है। और बच्चे कहाँ पर हैं हमारे क्लास में, बताइए बच्चों। अभी जो है एक लास्ट नॉन कोऑपरेशन में एक लास्ट चीज की हमको बात करनी है, उसके बाद नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट खत्म हो जाएगी और आगे दूसरी मूवमेंट पे हम लोग बढ़ जाएंगे। आ, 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 हाँ जी Aditi, Shivam, good evening, good evening, Anu, yes, चलिए ऑल राइट, ऑल राइट, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, चलिए all right. Looking so beautiful ma'am. बच्चों मेरे को प्लीज ये तारीफ मत ही करना, <laughs> मैं लिटरली तुम्हें बता भी नहीं रही हूँ। मैं uh, आज अगर मैं अपनी बात करूँ ना, मैं सो के उठी थी, पहले सुबह की क्लास ली, फिर मैंने थोड़ा काम करा, फिर मैं सो गई, और मेरी जैसी नींद खुली है, मैं मतलब सीधी नींद खुलते ही क्लास में आ गई हूँ। तो मतलब मेरी आंखें, मेरे को ऐसा लग रहा था कि बहुत नींद में मैं अभी लग रही होंगी, क्योंकि ना तो कुछ वो करा ना कुछ, बस, बस मैं भाग के आ गई। मेरे बाल भी देख लो क्या हालत हो रही है। तो इसमें भी अगर तुम मेरे को ब्यूटीफुल बुला सकते हो तो बस मतलब मैं समझ रही हूँ तुम्हारा कितना प्यार है मेरे लिए, ठीक है, वो वाली चीज़ मैं समझ रही हूँ, लेकिन हाँ चलिए। सो ओवर द टाइम, ओहो फोक हीरो बन जाते हैं। अब बच्चों एक लास्ट जगह की हम बात करने वाले हैं, वो है स्वराज इन द प्लांटेशंस। हाँ जी आशा, राम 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 राम, सभी को राम राम। चलो ऑल राइट, चलिए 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 बच्चों, स्वराज इन द प्लांटेशंस की बात करने वाले हैं। प्लांटेशंस यानी कि एक ऐसा बड़ा सा फील्ड जहां पे एक ही क्रॉप की खेती होती है, that is what is known as a plantation. ठीक है, जैसे बनाना प्लांटेशन, कॉफी प्लांटेशन, तो एक बहुत बड़े फील्ड में जब एक ही क्रॉप की आप खेती कर रहे हो, that is what is known as a plantation. अब देखिए हम क्या देखते हैं, under the Inland Emigration Act of 1859, plantation workers were not permitted to leave the tea gardens without permission and in fact they were rarely given such permission.
देखिए बच्चों, हो क्या रहा था, प्लांटेशंस होती थी, चाय की प्लांटेशंस होती थी आसाम वगैरह वाला जो नॉर्थ ईस्ट एरिया है, जैसे आज भी वहां पे चाय की बहुत ज्यादा खेती होती है, तो उस टाइम पे ब्रिटिशर्स की ना वहां पे प्लांटेशंस होती थी और उन प्लांटेशंस में लेबर चाहिए होती थी बहुत ज्यादा। जैसे अगर आप लोगों ने एग्रीकल्चर चैप्टर पढ़ा है तो आपको पता होगा कि यार चाय की जब खेती होती है ना, तो चाय की खेती में बहुत सारी मैनुअल लेबर लगती है। जैसे कि देखो ये औरतें काम कर रही हैं, इन्होंने कितने मेहनत से जो है अपने पीछे बास्केट लटका रखी है, चाय की पत्तियों को ऐसे चुन चुन के जो है उस बास्केट में डालना होता है। तो there is a lot of manual labour that is required. अब हो क्या रहा था, प्लांटेशंस में काम चल रहा था, बहुत सारी लेबर उठाई थी यूपी बिहार से, बहुत सारी लेबर वहां से आई थी जो कि आसाम वगैरह वाले इलाके में आके काम कर रही थी ब्रिटिशर्स के लिए। बट यार ये जो लोग अपने घर से इतने दूर काम करने के लिए आए थे, उन लोगों के पास ये तक आजादी नहीं थी कि वो उस प्लांटेशन फील्ड से तक बाहर निकल सके। पूरे टाइम उनको काम करना पड़ता था, वो इन टी गार्डन से निकल नहीं सकते थे। और इस एक्ट के तहत, ठीक है, ये इनलैंड एमिग्रेशन एक्ट को बहुत अच्छे से ध्यान रखना, 1859 की इनलैंड एमिग्रेशन एक्ट थी और इस एक्ट के तहत प्लांटेशन वर्कर्स को बाहर नहीं निकलने दिया जाता था बिना ब्रिटिश ऑफिशियल्स की परमिशन के, और अगर वो निकलने के लिए परमिशन भी लेना चाहें तो उनको परमिशन भी नहीं मिलती थी। बहुत कम ऐसा होता था कि उनको परमिशन मिल जाए। तो एक तरीके से बच्चों आप खुद सोचो कि एक इंसान कैद हो गया है अपनी प्लांटेशन में, चाय की पत्तियों के बीच में, ना तो बाहर जा पा रहा है, ना वो अपने घर वालों से मिलने जा पा रहा है, ना वो अपनी जगह से निकल पा रहा है। ठीक है, अब इन प्लांटेशन वर्कर्स के लिए आस, जो आसाम में काम कर रहे थे, जो टी गार्डन्स में काम कर रहे थे, इनके लिए आज़ादी या फिर स्वराज का मतलब यही था, the right to move freely in and out of the confined space in which they were enclosed. तो बच्चों इन लोगों के लिए आज़ादी का मतलब ही ये था कि इनको जो है इस पर्टिकुलर फील्ड से बाहर निकलने दिया जाए, ठीक है, इजीली जो है इनको बाहर निकलने दिया जाए। अगर ये अपने घर जाना चाहते हैं, अपने घर वालों से मिलना चाहते हैं तो इनको मिलने दिया जाए, अपने घर से एक लिंक रिटेन कर सके, वो सारी चीज़ें इनको परमिशन चाहिए थी। बट क्या ऐसा हो रहा था? नहीं बच्चों, धीरे धीरे जब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के बारे में ये लोग सुनते हैं तो बहुत से वर्कर्स को लगता है कि अब, अब हम लोगों को अपने गांव में जाकर जमीनें मिलने वाली है, अब हमें जो है ब्रिटिशर्स के लिए ये मजदूरी करने की जरूरत नहीं है। तो बहुत से वर्कर्स बच्चों ब्रिटिश ऑफिशियल्स को चकमा देकर भागने लगते हैं टी गार्डन से छोड़ छोड़कर अपने घर की तरफ जाने लगते हैं। लेकिन, लेकिन बच्चों ये लोग अपने घर पहुंच नहीं पाते। ठीक है, तो हो क्या रहा था, इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट के तहत बहुत से वर्कर्स को बाहर नहीं निकलने दिया जाता था out of the confined space in which they were working. बाद में जो है हम लोग देखते हैं कि एक तरीके से इनको आज़ादी मिलती है और फ्रीडम इनके लिए यही था, the right to move freely in and out of the confined space. फिर जब ये नॉन कोऑपरेशन का सुनते हैं, फिर जब ये नॉन कोऑपरेशन का सुनते हैं तो ये अपने घर की ओर जाने लगते हैं, लेकिन बच्चों रास्ते में ये पहुँच नहीं पाते क्योंकि इनको पुलिस वगैरह पकड़ लेती है, स्ट्राइक वगैरह की वजह से ये लोग जा नहीं पा रहे होते हैं रास्ते में। तो फिर होता क्या है कि इन लोगों को पकड़कर बहुत पीटा जाता है, बहुत मारा जाता है और फिर बेचारे पिट पिटा कर वापस आ जाते हैं। पहली बात तो सारे अफवाहें उड़ रही थी बहुत ज्यादा कि गांधी जी सबको जमीनें दे रहे हैं, जैसे गांधी जी पता नहीं को मुकेश अंबानी हो गए उस टाइम के। हाँ, ऐसा कुछ भी नहीं था, गांधी जी किसी को जमीनें नहीं दे रहे थे, लेकिन रूमर्स उड़ रहे थे। लोगों ने गलत तरीके से नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को अपने हिसाब से इंटरप्रेट करना चालू कर दिया था। बहुत सी अफवाहें जो हैं उड़ाते जा रहे थे और इन अफवाहों के चलते बच्चों उस टाइम पे लोग भी, इंफॉर्मेशन इतनी होती नहीं थी, कोई न्यूज वगैरह का पता नहीं था, लोग भी अफवाहों को उड़ते उड़ते जो है पहुँच रहे थे, निकल के चकमा देकर ब्रिटिशर्स को। और ब्रिटिशर्स कह रहे भाई रुक जाओ, हाँ कहाँ जा रहे हो, आओ हम तुम्हें बताते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें हो रही थी। They were brutally beaten up, yes they were brutally beaten up, है ना, बुरी तरीके से इनको पीटा जाता था रास्ते में, फिर बेचारे वापस आ जाते थे। Headed home, headed home, defied the authorities and headed home. Defied the authorities मतलब ब्रिटिश ऑफिशियल्स को चकमा दे देकर भाग रहे थे और अपने घर की तरफ निकल रहे थे लोग, ठीक है, ऑल राइट। तो बच्चों इस तरीके से नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को आपने देख लिया है। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट अलग-अलग जगह पे कैसे जो है फैल रही थी ये भी हमने देख लिया है। टाउन्स के अंदर, हमारे कंट्री साइड के अंदर, हमारे प्लांटेशंस के अंदर, ये तीनों चीजें आपको याद रखनी है। टाउन्स के अंदर मिडिल क्लास पार्टिसिपेशन से चालू करा था, कंट्री साइड के अंदर हमने देखा कैसे हमारे जो किसान होते हैं, ठीक है, पेजेंट्स के बीच में कैसे फैल रही थी। फिर हमने देखा हमारे ट्राइबल ग्रुप्स के बीच में कैसे फैली। फिर हमने बात करी प्लांटेशंस के अंदर कैसे जो है ये नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट फैल रही थी। ऑलराइट, सो I hope कि आप लोगों को अब ये बात समझ में आ गई होगी। बच्चों यहाँ पर जल्दी जल्दी से मुझे बता दीजिए, फायर इमोजी के साथ नॉन कोऑपरेशन के आगे बढ़ने वाले हैं अब हम लोग। अब हम लोग जाएँगे सिविल डिसोबीडियंस में, बट सिविल डिसोबीडियंस पे जाने से पहले एक लंबा रास्ता हमको तय करना है, ठीक है। जल्दी जल्दी से बच्चों मुझे बता दीजिए कि क्या सभी को बात समझ में आई है, सभी को क्लियर हुआ है, कुछ ऐसा तो नहीं जो क्लियर नहीं हुआ है, फटाफट से। तो यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल डिटेल्स के साथ बताऊँगी। बच्चे पूछ रहे हैं मुझसे, बच्चों अब जो है ना ये नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट होगी समाप्त।
फरवरी 1922, 1922 में और फेब के महीने में हम लोग देखते हैं क्या, हम लोग देखते हैं कि Mahatma Gandhi ji non cooperation movement को विड्रॉ कर लेते हैं, खत्म कर देते हैं। एंड क्यों खत्म करते हैं, उसके पीछे रीजन था। क्यों खत्म करते हैं बच्चों? क्योंकि the movement was turning violent in many places and the satyagrahis needed to be properly trained before they would be ready for mass struggles. Simple सी बात थी गाइस, सत्याग्रही जितने लोग थे उनको प्रॉपर ट्रेनिंग की जरूरत थी। गांधी जी को ऐसा लगा कि भाई अब बिना ट्रेनिंग के तो ये लोग मारपीट देंगे, ये तो समझ ही नहीं पा रहे कि नॉन कॉपरेशन का मतलब क्या था। और गांधी जी ने इस वजह से उस मूवमेंट को रोक दिया कि यार हर जगह पे लोग हिंसक हो रहे हैं, बहुत से लोगों की जानें जा रही हैं, तो let us just stop this. उन्होंने रोक दिया मूवमेंट को और उन्होंने बोला कि पहले प्रॉपर ट्रेनिंग मिलेगी सबको, फिर जो है हम लोग ऐसे किसी भी मास स्ट्रगल में हिस्सा लेंगे। पर बच्चों एक बहुत मेजर इंसिडेंट था जिसकी वजह से नॉन कॉपरेशन को रोका गया था। That was the Chauri Chaura incident of 1922। तो 1922 में बच्चों एक इंसिडेंट होता है which was the Chauri Chaura, Chauri Chaura incident. और इस इंसिडेंट का क्या था, मतलब इस इंसिडेंट में क्या हुआ था, चौरी चौरा जो कि गोरखपुर में था, वहां पर एक पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन हो रहा था बाजार के अंदर, और फिर धीरे धीरे क्या होता है वो एक पुलिस के साथ क्लैश में तब्दील हो जाता है और बहुत सारे पुलिस वालों को, पुलिस वाले मर जाते हैं इस इंसिडेंट में। तो इस पर्टिकुलर चीज को सुनने के बाद गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को ही रोक दिया। ठीक है, सिंपल सी चीज क्या होती है, और लोग यहाँ पे क्लास से भाग रहे हैं, क्यों भाई सिविल डिसोबीडियंस नहीं देखनी, आधा चैप्टर देख के घर जाओगे क्या? मैम यहाँ पे नहीं रुक रही, लेकिन लोग थक रहे हैं, मैम नहीं थक रही यहाँ पे, बच्चे थक रहे हैं। बहुत बढ़िया बच्चों, आप लोगों के लिए आपके टीचर्स जो हैं इतने ज़्यादा मेहनत करते हैं, इतने ज़्यादा देर तक आप लोगों को चीज़ें समझाने के लिए हम लोग खड़े रहते हैं यहाँ पर, और आप लोग, अ, समझते नहीं हो इस चीज़ को। मुझे लिटरली एक, अ, प्रॉब्लम है which is like, अगर मेरे जो स्टूडेंट्स मेरे को बहुत टाइम पहले से जानते हैं तो they might be knowing about this. There was a time that I took a halt from teaching as well इस प्रॉब्लम की वजह से, जिसकी वजह से मैं खड़ी नहीं हो पाती थी ज़्यादा देर तक, मुझे बैठ के क्लासेस लेनी पड़ती थी। एंड, uh, वो प्रॉब्लम लाइक पूरे तरीके से कभी भी गई नहीं है। So it is like a sciatic pain both of my legs, and उस वजह से मैं खड़ी भी नहीं हो पाती थी एक टाइम पे। बट अभी जो है मैं बड़ी मुश्किल से, अगर लाइक मेरे को ऐसा होता है कि एक, एक घंटे से ज़्यादा अगर if I am like standing somewhere और डूइंग समथिंग, सो लाइक मेरे को बहुत बुरा दर्द होने लगता है, बहुत बुरा दर्द होने लगता है। लेकिन फिर भी I think about the students first and I think about the syllabus first and I think about the boards examination. ठीक है, बट आप लोग हमेशा ऐसे भागने की तैयारी में रहते हो।
चलिए चलिए चले सिविल डिसोबीडियंस में, सिविल डिसोबीडियंस में चलते हैं। ज्यादा टाइम हम यहाँ पर वेस्ट नहीं करेंगे, फटाफट से बच्चों आ जाते हैं सिविल डिसोबीडियंस की बात करने के लिए। लेट्स मूव अहेड। आइए, नॉन कॉपरेशन पे लगा दी गई है रोक, बंद कर दिया गया है। सी आर दास और मोतीलाल नेहरू स्वराज पार्टी फॉर्म करते हैं within the Congress and argue for a return to the council politics. तो यहाँ पर बच्चे पूछ रहे थे कि मैम स्वराज पार्टी क्या है, तो बच्चों देखिए, अभी तक कांग्रेस पार्टी ने, क्योंकि वो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में हिस्सा ले रही थी, तो उन्होंने काउंसिल इलेक्शंस को बॉयकॉट कर रखा था। इलेक्शंस में भी वो हिस्सा नहीं ले रहे थे, बहिष्कार कर रखा था, ठीक है। बट अब जो है सी आर दास और मोतीलाल नेहरू जो दो लीडर्स थे कांग्रेस पार्टी में, कांग्रेस पार्टी के अंदर एक और पार्टी बना देते हैं, उस पार्टी का नाम ही रखते हैं स्वराज पार्टी। और इस पार्टी को के थ्रू ये बोलते हैं कि यार हम लोग फिर से इलेक्शंस में पार्ट लेना चाहते हैं, हम लोग फिर से इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। क्योंकि आर्ग्यू, आर्ग्यूमेंट क्या दे रहे थे कि हम इलेक्शंस में हिस्सा लेंगे, फिर इलेक्शंस में हिस्सा लेने के बाद हम जो है, अ, ब्रिटिशर्स के साथ जब पॉलिटिक्स में आएँगे तो हम ब्रिटिशर्स का विरोध, उनकी पॉलिसीज का विरोध डायरेक्टली कर सकेंगे, फेस टू फेस कर पाएँगे। तो ये ऐसा आर्ग्यूमेंट दे रहे थे कि हमें फिर से पॉलिटिक्स में आना है ताकि हम इंटरनली ब्रिटिश पॉलिसीज को क्रिटिसाइज कर सके, ब्रिटिशर्स को जवाब दे सकें। बट वहीं पे बच्चों कुछ यंगर लीडर्स थे उस टाइम पे, कुछ हमारे जवान लीडर्स थे उस टाइम पे, जैसे जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस। और ये लोग ऐसी किसी भी चीज़ में विश्वास नहीं रख रहे थे। ये कह रहे थे कि अब हमें ना ये छोटी मोटी खुशियाँ नहीं चाहिए जिंदगी की, अब हमें एक ही खुशी चाहिए और वो है फुल इंडिपेंडेंस। अब हमें पूरी आज़ादी चाहिए। कब तक हम यही सब करते रहेंगे यार, उनकी छोटी मोटी पॉलिसीज को अपोज करते रहेंगे, उनके साथ छोटा मोटा झगड़ा करते रहेंगे। वो कहते हैं हमें ये सब नहीं चाहिए, हमें फुल फ्लेजेड आज़ादी चाहिए। ठीक है, फुल फ्लेजेड आज़ादी हमको चाहिए। उसी के साथ साथ बच्चों एक, अ, न्यू टोरी गवर्नमेंट, एक नई सरकार ब्रिटेन के अंदर आती है और वो सरकार एक स्टैट्यूटरी कमीशन बनाती है। स्टैट्यूटरी कमीशन का मतलब है बाय लॉज, कानून द्वारा एक कमीशन को बनाती है सर जॉन साइमन के तहत। और ये जो कमीशन है ये इसलिए बनाई गई थी क्योंकि भारत में नेशनलिस्ट मूवमेंट चल रहा था, लोगों को शांत करना था और शांत करने के लिए ये लोग जो है इस कमीशन को, साइमन कमीशन को बनाते हैं। साइमन कमीशन को बनाने का पर्पस ये था ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा कि साइमन कमीशन इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम को देखेगी और उसमें कौन-कौन से चेंजेस चाहिए, कौन-कौन से बदलाव आने चाहिए, उन चेंजेस को सजेस्ट करेगी। बट एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम जो कि साइमन कमीशन में थी बच्चों, वो ये थी कि there was not even a single Indian member, not even a single Indian member in the commission.
दिक्कत क्या हो गई थी? एक भी भारतीय व्यक्ति मौजूद ही नहीं था इस कमीशन के अंदर। बहुत ही बढ़िया। हाँ तो बच्चों क्या होगा अब? अब जब साइमन जी, देखो हो क्या रहा है, ब्रिटिशर्स को पता है कि इंडियंस गुस्सा हैं, इंडियंस हमारे खिलाफ ये करेंगे, इंडियंस हमारे खिलाफ वो करेंगे, तो चलो भाई इंडियंस को एक मीठी गोली देते हैं, उनको करा देते हैं शांत। मीठी गोली देने के चक्कर में साइमन कमीशन को बना देते हैं और साइमन कमीशन को इंडिया भेजा जाता है कि आप जाओ, इंडिया को कॉन्स्टिट्यूशन देखो, इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव बताओ क्या क्या आने चाहिए, लोगों को थोड़ा सा शांत करो कि देखो यार ब्रिटिशर्स उनके बारे में कितना सोचते हैं। लेकिन बच्चों इस पूरी कमीशन में, इस पूरी कमीशन में एक भी इंडियन मेंबर नहीं था, जिसकी वजह से जब साइमन कमीशन इंडिया आई तो साइमन कमीशन का स्वागत कुछ इस तरीके से किया गया। लोग जो है बड़े-बड़े नारे लेकर खड़े थे कि Simon go back. Simon commission India आती है, ब्रिटिशर्स का एक और फ्लॉप शो। यहाँ पर हम देखते हैं सारी की सारी पार्टीज, चाहे वो कांग्रेस हो चाहे मुस्लिम लीग हो, सारे लोग डेमोन्स्ट्रेशंस प्रदर्शन में आ जाते हैं और बच्चों ये लोग जो है साइमन गो बैक के नारे लगा लगा कर खड़े हो जाते हैं कि भाई जहाँ से आए हो निकलो वहीं को वापस, ठीक है, ब्रिटेन से आए हो ना वापस चले जाओ। अब in an effort to win them over, बच्चों जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के हेड थे इंडिया के, लॉर्ड इरविन जो वाइस रॉय थे, अब वाइस रॉय को लग गया कि भाई ये तो हमारा फिर से फ्लॉप शो हो गया, इंडियंस तो मान नहीं रहे, इंडियंस तो बल्कि और गुस्सा हो गए हमारी इस चीज से। अब बच्चों लॉर्ड इरविन एक और मीठी गोली फेंकते हैं, अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस, ठीक है, अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस में वो बोलते हैं कि हम आपको एक डोमिनियन स्टेटस देंगे और वो हमें राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भी बुलाते हैं। हाँ तो बच्चों क्या हो रहा था यहाँ पे, लॉर्ड इरविन ने अब एक और वादा हमसे कर डाला डोमिनियन स्टेटस का। अब भाई लोग ये डोमिनियन स्टेटस क्या है, what is this? Domino's का पिज्जा मंगा के दे रहे हैं हमको। बच्चों डोमिनियन स्टेटस का ये मतलब था कि जैसे क्या है कि आप लोग बोल दिया गया कि इंडियंस जो हैं वो अपनी सरकार बनाएँ, वो अपने लीडर्स को चूज करें, इलेक्शंस होंगे, अपने लीडर्स को खुद से चुन सकते हैं, बट अल्टीमेटली, अल्टीमेटली जितनी भी भारत की सरकारें होंगी those will be under the British crown. कोई भी लीडर चुन लो, कोई भी सरकार बना लो, लेकिन अल्टीमेटली हेड कौन रहेगा? British government. और ये जो इन्होंने फालतू सा डोमिनियन स्टेटस फेंक के मारा है ना हमारे मुँह पर, उसमें इन्होंने ये भी नहीं बताया कि कब मिलेगा। मतलब सिर्फ हवा में बात करिए कि हम ना आपको एक डोमिनियन स्टेटस देंगे, कब देंगे ये तो बताओ, नहीं बताया। उसी के साथ हमको इनवाइट और कर लिया कि यार आप लोग आओ, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लो, हम वहाँ पर अब बताएँगे आपको कि आपके फ्यूचर के लिए हम क्या सोच रहे हैं। तो ये ना सारा, ये सारी चीजें करी जा रही थी इंडियंस को शांत करने के लिए कि भाई भारतीय लोग जो कि अभी बहुत गुस्से हो गए थे कि शांत हो जाओ, शांत हो जाओ, लेकिन आपको लगता है कि क्या हम लोग शांत होने वाले हैं? क्या हम लोग बच्चों शांत होने वाले हैं? नहीं।
दिसंबर 1929 में जवाहरलाल नेहरू की प्रेसिडेंसी के तहत लाहौर का कांग्रेस सेशन होता है और यहाँ पर पूर्ण स्वराज की डिमांड को फॉर्मलाइज करा जाता है। बच्चों ये बोल दिया जाता है इस लाहौर के कांग्रेस सेशन में कि पूर्ण स्वराज जो है अब हम वही अचीव करेंगे। 26 जनवरी जो आने वाली डेट है, 26 जनवरी 1930, उसको हम लोग एक तरीके से आजादी के दिवस की तरह सेलिब्रेट करेंगे और वहां पे सारे लोग इकट्ठे होंगे, सारे लोग कसम खाएंगे, प्लेज लेंगे कि हम लोग अब से संघर्ष करेंगे for full and complete independence. हमें ये छोटी मोटी चीजें नहीं चाहिए कि डोमिनियन स्टेटस दे दो हमको, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस पे हम चाय पीने चले जाएं, ठीक है, हमें ये छोटी मोटी चीजें नहीं चाहिए। तो जवाहरलाल नेहरू ने लाहौर कांग्रेस सेशन में फॉर्मलाइज करा पूर्ण स्वराज की डिमांड को और बोला कि सब लोग अब 26 जनवरी को मिलेंगे, वहां पर सब लोग एक कसम खाएंगे कि अब हम सब स्ट्रगल करेंगे फॉर फुल इंडिपेंडेंस। लेकिन बच्चों दिक्कत ये होती है कि the celebrations attracted very little attention, बहुत ही कम लोग इन सेलिब्रेशंस का हिस्सा बनने जाते क्योंकि लोग वैसे ही काफी परेशान थे। क्या भाई, क्या वहां पे जाके कसमें ले, लोगों की जानें जा रही हैं, लोग मर रहे थे, ठीक है, क्या हो रहा है यहाँ पे। अब ये पूरा का पूरा सिनेरियो आप लोगों को समझ में आ गया है। नॉन कोऑपरेशन खत्म हुई, साइमन कमीशन को इंडिया भेजा जाता है जिससे लोग और ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं। फिर एक और मीठी गोली देने के लिए हमको डोमिनियन स्टेटस और राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की बात करी जाती है, हम मानते नहीं हैं। फिर जो है पूर्ण स्वराज की डिमांड को फॉर्मलाइज करा जाता है, बट यहाँ पर भी जो सेलिब्रेशन है वहां ज्यादा अटेंशन लोगों को, लोग ज्यादा अटेंशन पे नहीं करते और लोग ज्यादा अट्रैक्ट भी नहीं होते ये सब फालतू चीजों से। अब, अब जो है क्या होगा देखते हैं। अब जो है बच्चों चालू होगी असली चीज। मैम अभी तक सब नकली था, नहीं नकली कुछ भी नहीं था, बट अब एक बहुत ही भयंकर चीज चालू होने वाली है और वो है हमारी सॉल्ट मार्च और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। हाँ जी ठीक है, salt march and civil disobedience movement को हम लोग चालू करने वाले हैं। फटाफट से देखते हैं कि what is this. 31 जनवरी 1930 को गांधी जी ने भेजा है एक लेटर। कौन सा मैम? प्यार का खत, बहुत प्यार था, ठीक है। अब इस लेटर के अंदर बच्चों गांधी जी ने वाइसरॉय जी को लेटर भेजा और उसमें 11 डिमांडें करी। 11 डिमांडें का मतलब है बहुत सारी डिमांड्स थी, कुछ डिमांड्स काफी स्पेसिफिक थी, जैसे पेजेंट्स के लिए कुछ डिमांड्स, कुछ ट्रेडर्स के लिए कुछ स्पेसिफिक डिमांड्स थी, कुछ जनरल डिमांड्स थी, लेकिन एक ऐसी डिमांड थी जिस जो दिल दहला देने वाली डिमांड थी। क्या थी वो demand? The most stirring, the most दिल दहला देने वाली demand was the demand to abolish the salt tax. बच्चों जरा सॉल्ट टैक्स की बात करते हैं। सबसे पहले अंग्रेज लोग ना बड़े चालाक थे। इन लोगों ने क्या करा, इन लोगों ने नमक, जो कि एक बहुत ही एसेंशियल कमोडिटी होती है यार, एक गरीब इंसान तो नमक के साथ तक रोटी खा लेता है, है ना। तो नमक जो है, जो कि गरीब और अमीर सारे लोग कंज्यूम करते हैं, सारे लोग, इस नमक पर लगा रखा था ब्रिटिशर्स ने एक टैक्स। टैक्स तो चलो है ही है, प्लस ब्रिटिशर्स की थी एक मोनोपोली।
मोनोपोली का मतलब है कि नमक को सिर्फ ब्रिटिश गवर्नमेंट ही प्रोड्यूस करती थी, उस पर ब्रिटिश गवर्नमेंट टैक्स लगा के लोगों को बेचती थी, लोग जो हैं उस महंगे नमक को खरीदते थे, बेचारा गरीब इंसान क्या करेगा इस चीज में। तो इसी वजह से गांधी जी ने बोला कि भाई क्या चल रहा है ये सब, क्या मजाक है क्या ये सब, ठीक है। तो गांधी जी के हिसाब से it was the most oppressive side of the Britishers कि उन्होंने एक इतनी बेसिक चीज पर टैक्स लगा रखा था। गांधी जी ने बोला ये जो सॉल्ट पे टैक्स है और गवर्नमेंट की जो मोनोपोली है, ये हमें ब्रिटिश रूल का सबसे घटिया चेहरा दिखाती है, हमें जो है ये ब्रिटिश रूल का सबसे ऑप्रेसिव, शोषण करने वाला साइड दिखाती है। और गांधी जी का लेटर एक अल्टीमेटम था बच्चों। अल्टीमेटम का ये मतलब है कि गांधी जी ने यहाँ पर ये बोला था कि अगर आप लोग एक पर्टिकुलर डेट तक, ठीक है, अगर ये सारी डिमांडें 11 मार्च तक पूरी नहीं की जाएंगी, 11 मार्च डेट भी बता दी थी कि 11 मार्च तक अगर आप ये डिमांडों को पूरी नहीं करोगे तो हम लोग एक full fledged civil disobedience movement को चालू कर देंगे। पूरे तरीके से हम लोग एक सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को लेकर आ जाएंगे। ठीक है, समझ में आई बात? अब क्या होता है बच्चों, हम लोग देखते हैं कि हमारे लॉर्ड इरविन इस चिट्ठ-, चिट्ठी को, इस खत को कर देते हैं इग्नोर। और जैसे ही उन्होंने करा इग्नोर तो हमारे गांधी जी जो हैं चालू कर देते हैं अपनी सॉल्ट मार्च। गांधी जी, गांधी जी ऐसे आपने वो देखा होगा मीम, ऐसे नमक गिराते हुए खड़े हैं। सेम उसी तरीके से बच्चों गांधी जी जो है अपनी सॉल्ट मार्च चालू करते हैं। इस फेमस सॉल्ट मार्च 78 अपने जो है वॉलंटियर साथियों को पकड़ते हैं, 240 माइल्स का सफर करते हैं अपने आश्रम साबरमती से लेकर गुजरात के ही coastal town Dandi. Coastal town का मतलब है जहां समुद्री तट था डांडी, वहां तक जाते हैं। और वहां पे समुद्र पे पहुंचने पे बच्चों ये जो वॉलंटियर्स हैं ये 24 दिन चले होते हैं, हर दिन 10 माइल चले होते हैं। 6 अप्रैल को ये लोग फाइनली डांडी पहुंचते हैं। डांडी पहुंचने के बाद ये समुद्र का पानी लेते हैं, समुद्र के पानी को करते हैं इवेपोरेट। इवेपोरेट करने के बाद पानी भाप बन जाता है और समुद्र के पानी का जो नमक हो जाता है वो रह जाता है। और ये लोग नमक बना लेते हैं। They produced salt with the water, with the sea water. और बच्चों हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि इन्होंने जो है एक तरीके से सॉल्ट लॉ को वायलेट करा, सॉल्ट लॉ के खिलाफ गए और उसी तरीके से इन्होंने सॉल्ट मैन्युफैक्चर करा बाय बॉइलिंग सी वाटर। समुद्र के पानी को बॉयल करके इन्होंने नमक बना दिया और क्या हुआ इससे, सॉल्ट लॉ को इन्होंने वायलेट कर दिया। बहुत देर से कुछ बच्चे मेरे से पूछ रहे हैं मैम डिसोबीडियंस का मतलब क्या है ना, अशोक आप पूछ रहे हो। बच्चों देखिए यही मतलब है। अब यहां पर पूछ लिया जाता है कभी-कभी कि यार नॉन कोऑपरेशन, नॉन कोऑपरेशन और सिविल डिसोबीडियंस में फर्क क्या है।
है ना? पूछ लिया जाता है कि नहीं पूछ लिया जाता? तो मैं आपको बताती हूँ। बच्चों नॉन कोऑपरेशन में ना सिंपल ये था कि हमें ब्रिटिशर्स का सहयोग नहीं करना है, कि अभी तक जो हम उनका साथ देते आए हैं हमें साथ नहीं देना है। अगर उनका कोई स्कूल है पढ़ना नहीं है, अगर उनकी कोई नौकरी है वो करनी नहीं है, अगर उनके कपड़े हैं तो वो खरीदने नहीं है, ठीक है, उनका कोई भी काम में साथ नहीं देना है। बट सिविल डिसोबीडियंस, डिसोबीडियंस क्या होता है? डिसोबे करना, किसी का अनादर करना, किसी के खिलाफ जाना। अब यहाँ पर अनादर करने की बात आ गई है। क्या हो रहा है कि आपकी मम्मी आपको पढ़ने के लिए बोले और आप ना पढ़ो, या फिर आप उनसे जो है गलत तरीके से बात करो, तो वो क्या है, आप उनको डिसोबे कर रहे हो एक तरीके से, कर भी मत देना और दो थप्पड़ पड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लेकिन जो बात हो रही है सिविल डिसोबीडियंस की, इट सिंपली टेल्स यू कि भाई देखो, एक ऐसी मूवमेंट है जहाँ पर अभी तक हम लोग ब्रिटिशर्स का सहयोग नहीं कर रहे थे, अभी भी सहयोग तो नहीं करेंगे, कोऑपरेट तो अभी भी नहीं करेंगे, लेकिन उसी के साथ हम उनको डिसोबे और करेंगे, डिसोबे अलग करेंगे भाई, ठीक है। तो डिसोबे भी करेंगे, उनके किसी भी जो उन्होंने हमारे ऊपर पाबंदियाँ लगाई हैं हम उन्हें तोड़ देंगे, जो उन्होंने हमारे ऊपर टैक्सेस लगाए हैं उनको नहीं भरेंगे, उन्होंने जो हमारे साथ जो भी वो करेंगे हम मानेंगे नहीं, वो जो बोलेंगे उसके ऑपोजिट हम जाएँगे। डिसोबे करने का मतलब है अनादर करना। अब हम अनादर करना स्टार्ट करेंगे तो जो वो हमको बोलेंगे हम उसके खिलाफ जाएँगे, ठीक है। वो सारी चीजें करनी स्टार्ट हो गई थी सिविल डिसोबीडियंस में। मूवमेंट फैलती है, फॉरेन क्लॉथ अभी भी बॉयकॉट किया जा रहा है, लिकर शॉप्स को अभी भी पिकेट करा जा रहा है, तो नॉन कॉपरेशन तो चल ही रही है फुल स्विंग में। लेकिन उसी के साथ साथ बच्चों पेजेंट से जो रेवेन्यू लिया जाता था ब्रिटिशर्स द्वारा, पेजेंट्स ने मना कर दिया, हम नहीं देंगे रेवेन्यू। साथ ही में चौकीदारी टैक्सेस जो ली जाती थी वो सब मना कर दी गई। विलेज ऑफिशियल्स, विलेज में जो भी ऑफिसर्स काम करते थे उन्होंने रिजाइन, इस्तीफा दे दिया। उसी के साथ साथ बहुत सी जगहों में लोग जो है फॉरेस्ट लॉज को भी वायलेट करने लग जाते हैं। बच्चों जैसे क्या होता था, ट्राइबल लोगों पर कानून लगा हुआ था कि उनको जो है वो जा नहीं सकते हैं, फॉरेस्ट एरिया में घुस नहीं सकते हैं, वहाँ पे लकड़ी नहीं इकट्ठी कर सकते, फॉरेस्ट प्रोड्यूस नहीं इकट्ठा कर सकते। लेकिन अभी क्या है, लोग वायलेट करने लग गए सारी चीज़ों को, खिलाफ जाने लग गए, जंगलों में घुसने लग गए, जंगल से जो है लकड़ी इकट्ठी करने लग गए, जंगल का जो प्रोडक्ट्स है, फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स है, उनको इकट्ठा करने लग गए। So this is what people kept on doing. Reserve forest में घुसते थे लकड़ी कलेक्ट करने के लिए, अपने गाय भैंसों को, भेड़ बकरियों को चारा चरवाने के लिए, गाय भैंस नहीं भेड़ बकरी, ठीक है। उसी के साथ साथ आगे चलते हैं, कॉलोनियल गवर्नमेंट अब फिर से वही चालू करती है, कांग्रेस लीडर्स को फिर से वो जो है पकड़ पकड़ के जेल में डालने लगती है। इनका फेवरेट काम है बच्चों। अब्दुल गफ्फार खान, जिनको फ्रंटियर गांधी के नाम से भी जाना जाता था, इनको भी अरेस्ट कर लिया जाता है अप्रैल 1930 में, और बहुत ज्यादा लोग गुस्सा हो जाते हैं, ये लोग पेशावर की सड़कों पर उतर आते हैं और काफी आर्मर्ड कार्स और पुलिस फायरिंग को झेलते हैं, गोली बंदूक सब झेलते हैं लोग, मरते हैं बहुत से लोग। एक महीने बाद गांधी जी को भी अरेस्ट कर लिया जाता है और जो इंडस्ट्रियल वर्कर्स थे, इंडस्ट्री के अंदर जो वर्कर्स काम करते थे शोलापुर में, ये लोग police post, municipal buildings, law courts, railway station सब पर अटैक करने लगते हैं। तो गवर्नमेंट की जितनी बिल्डिंग्स हैं उन पर अटैक करने लगते हैं। तो पवन यहाँ पर पूछ रहे हैं कि मैम सिविल डिसोबीडियंस को एक बारी फिर से बता दीजिए, एक बारी फिर से एक्सप्लेन कर दीजिए। तो चलिए कर देते हैं एक्सप्लेन, टेंशन की क्या बात है, कर देते हैं। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, बता रही हूं आप लोगों को, ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा बच्चों, ठीक है, फटाफट से देखिए। हम लोग यहां पर देख रहे हैं कि हो क्या रहा है, क्या हो रहा है, भागे जा रहे हैं बच्चे क्लास से। ये तो हम देख ही रहे हैं कि बच्चों को बिल्कुल सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में इंटरेस्ट नहीं है कि मैम को डिसोबे करके भाग रहे हैं, है ना। अभी बच्चे हमको पूरा सिविल डिसोबीडियंस अभी ना, हम वैसे सही बताऊं तो आधे चैप्टर पे आए हैं, आधा चैप्टर अभी भी रहता है वैसे। चलिए एक्सप्लेन करती हूँ, पहले एक बार ये वाला टॉपिक पढ़ लीजिए, मैं आपको पूरा टॉपिक फिर से एक्सप्लेन करती हूँ। ढंग से देख लो बच्चों, सुन लो। हम लोग देखते हैं जो अब, अब लोग जो है गवर्नमेंट की बिल्डिंग्स वगैरह पे हमला करने लगे हैं, तो गवर्नमेंट भी डर गई है, गवर्नमेंट भी एक ब्रूटल रिप्रेशन की पॉलिसी के साथ जवाब दे रही है, गवर्नमेंट भी लोगों पे अब हमला करेगी, ठीक है। बहुत से पीसफुल सत्याग्रही को अटैक करा जाता है, महिलाओं को, बच्चों को मारा जाता है, अबाउट एक लाख लोग जो हैं उनको अरेस्ट कर लिया जाता है ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा। ये सारी चीजें हो रही होती हैं। इसके बाद महात्मा गांधी जी ने फिर डिसाइड करा कि यार इस मूवमेंट को बंद करना पड़ेगा, क्योंकि नॉन कोऑपरेशन की तरह अब ये मूवमेंट भी वायलेंट हो गई। तो because the civil disobedience movement also became violent, इसको बंद कर दिया जाता है। और बच्चों फिर जो है गांधी जी इरविन जी के साथ एक पैक्ट में आ जाते हैं, एक तरीके से एक पैक्ट साइन करते हैं, एक एग्रीमेंट साइन करते हैं पांच मार्च नाइनटीन थर्टी वन में, और ये पैक्ट का नाम है द गांधी इरविन पैक्ट। इस पैक्ट के तहत थोड़ी-थोड़ी बातें मानी जाती हैं। गांधी जी बोलते हैं ठीक है, आप चाहते हो ना कि मैं राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में आऊं लंदन के अंदर जो हो रही है, तो मैं चल लूंगा। साथ ही में ब्रिटिश गवर्नमेंट अग्री करती है कि जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर, जैसे जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स को अरेस्ट करा गया है, उन सभी को रिहा कर दिया जाएगा, उन सभी को छोड़ दिया जाएगा। तो कुछ बातें वो हमारी मानते हैं, कुछ बातें हम उनकी मानते हैं। हम राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में जाने को तैयार हो जाते हैं, वो हमारे पॉलिटिकल प्रिजनर्स को रिलीज करने को तैयार हो जाते हैं, और खत्म हो जाती है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। ठीक है, ऑलराइट, ध्यान से मेरी बात को सुनिए बच्चों। तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो चालू हुई थी, जो चालू किस बात से हुई थी, ध्यान दीजिए, सुनिए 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 मेरी बात को बच्चों। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के अंदर बेसिक मुद्दा ये था कि अब हम लोग ब्रिटिश गवर्नमेंट को डिसओबे करेंगे, अब हम उनका अनादर करेंगे, वो जो चीजें हमको करने से रोकते हैं, वो जो पाबंदियां हम पे लगाते हैं, हम उन चीजों को नहीं मानेंगे, हम उनके खिलाफ जाएंगे। तो हो क्या रहा था, गांधी जी ने सबसे पहले लॉर्ड इरविन जो वाइसरॉय थे उनको एक चिट्ठी लिखकर भेजी जिसमें उन्होंने ग्यारह डिमांडें करी। ग्यारह डिमांडों में से एक डिमांड थी सॉल्ट टैक्स को अबॉलिश करने की डिमांड, लेकिन इरविन जी ने एक ना सुनी। तो गांधी जी जो है अपनी सॉल्ट मार्च पे निकल गए अपने आश्रम साबरमती से लेके डांडी तक। डांडी में जाके उन्होंने नमक बना दिया, जो कि उस टाइम तक सिर्फ ब्रिटिश मोनोपोली थी कि ब्रिटिशर्स ही उस नमक को बना सकते हैं। लेकिन गांधी जी ने फिर उस नमक को प्रोड्यूस करा। गांधी जी ने नमक को प्रोड्यूस करा, उसके बाद बच्चों नमक बनाने के बाद होता क्या है, होता क्या है नमक बनाने के बाद, तो नमक को प्रोड्यूस करने के बाद गांधी जी एक तरीके से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को चालू कर देते हैं। बहुत से लोग जो है सेरेमोनियली नमक को बनाने लगे, ब्रिटिश गवर्नमेंट को अपोज करने लगे। साथ ही में बच्चों हम लोग देखते हैं बहुत से लोगों ने टैक्सेस ब्रिटिशर्स को भरने से रिफ्यूज कर दिया, बहुत से लोगों ने इस्तीफा दे दिया अपनी नौकरियों से, बहुत से हमारे ट्राइबल ग्रुप जो हैं वो उन जगहों पे फॉरेस्ट एरियाज में जाने लगे जहां से उन्हें मना किया जाता था। तो ये सारी चीजें उन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट को डिसोबे करने के लिए करी। लेकिन साथ ही में देखो वही होता है, फिर रिप्रेशन फिर से चालू हो जाता है, ब्रिटिशर्स हमको मारने लगते हैं, हम लोग ब्रिटिशर्स को मारने लगते हैं, हम लोग वो हम पे अटैक करते हैं, हम उन पे अटैक करते हैं। बहुत से पॉलिटिकल लीडर्स को अरेस्ट कर लिया जाता है ब्रिटिशर्स द्वारा, क्योंकि उनके अभी सर घुमा पड़ा है तो वो तो ये सब करेंगे ही। तो अल्टीमेटली बच्चों गांधी जी को फिर से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को रोकना पड़ता है। रोकने के बाद हम लोग देखते हैं कि वो एक पैक्ट साइन करते हैं लॉर्ड इरविन के साथ में, और उस पैक्ट के जरिए वो बोलते हैं कि मैं राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में आऊंगा, और लॉर्ड इरविन बोलते हैं कि मैं आपके पॉलिटिकल प्रिजनर्स को रिहा कर दूंगा। बट क्या बच्चों ऐसा कुछ भी हुआ? क्या ऐसा कुछ भी होता है? नहीं होता है। देखो होता क्या है, हम देखते हैं दिसंबर 1931 में गांधी जी लंदन जाते हैं कॉन्फ्रेंस को अटेंड करने के लिए, लेकिन वहां से वो डिसअपॉइंटेड, निराशाजनक रूप से वापस लौटते हैं क्योंकि उनकी कोई भी डिमांड मानी नहीं गई। साथ ही में इंडिया में जब वो आते हैं वो देखते हैं कि यहाँ पर तो एक नई चीज चालू हो गई है। ब्रिटिशर्स ने हमसे वादा करा था कि वो हमारे प्रिजनर्स को छोड़ देंगे, लेकिन और ज्यादा लोगों को वो अरेस्ट कर लेते हैं। गफार खान, जवाहरलाल नेहरू भी जेल में थे। अब कांग्रेस को एज अ पॉलिटिकल पार्टी गैर कानूनी, इलीगल डिक्लेयर कर दिया गया था और बहुत सारे मेजर्स लिए गए थे जिससे कि मीटिंग्स, डेमोन्स्ट्रेशंस, बॉयकॉट्स को रोका जा रहा था। तो कोई भी लोगों को मीटिंग करने से पॉलिटिकली या फिर किसी भी व्यक्ति को धरना प्रदर्शन करने से, बहिष्कार करने से, हर चीज से रोका जा रहा था ब्रिटिशर्स द्वारा। तो this was a new cycle of repression that was started by the British government when Gandhi ji returned back to India.
बहुत क्रुएल्टी, बहुत ज्यादा। अब बच्चों हम लोग चैप्टर के एक नए हिस्से पर आ गए हैं जहां पे I think अब हमारे तीन टॉपिक्स बचे हैं। अच्छा, एक और चीज, एक और चीज ये है कि सिविल डिसोबीडियंस फिर से लॉन्च करी गई थी नाइनटीन, हाँ रीलॉन्च करी गई थी, लेकिन इस टाइम कोई भी व्यक्ति इंटरेस्टेड नहीं था इस मूवमेंट में हिस्सा लेने के लिए। यार लोगों ने ना वही ये सर पे चोट खा ली थी। लोगों ने पहले बड़े उत्साह से नॉन कोऑपरेशन में हिस्सा लिया, फिर लोग नॉन कोऑपरेशन भी चलो बंद हो गई, फिर लोगों ने सिविल डिसोबीडियंस में हिस्सा लिया, कितने लोगों की जानें चली गई। अब जब गांधी जी ने फिर से खत्म होने के बाद रोक दी ना सिविल डिसोबीडियंस, तो लोगों का ना इंटरेस्ट ही जा चुका है। लोग कह रहे यार अब नहीं करना, अब नहीं हिस्सा लेना हमको, बहुत हो गया, ठीक है। So now people, when the civil disobedience movement was relaunched, nobody was interested. No one was interested. ठीक है, अब देखिए होता क्या है। अब यहाँ पर हम एक नए टॉपिक पर आ गए हैं कि कैसे बच्चों जिन लोगों ने मूवमेंट में हिस्सा लिया था, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में, उन लोगों ने हिस्सा लिया क्यों था या क्यों नहीं लिया था। तो अलग-अलग पार्टिसिपेंट्स की बात करेंगे, अलग-अलग ग्रुप्स की बात करेंगे। सबसे पहले we are talking about the rich peasant communities, जो हमारे अमीर किसान थे, जिनके पास बड़ी-बड़ी जमीनें थी, जिनके पास बहुत पैसा था, उन्होंने हिस्सा क्यों लिया। और याद रखिएगा, हर किसी के हिसाब से स्वराज, आजादी का जो मतलब है वो सबके हिसाब से अलग है। तो बच्चों रिच पेजेंट कम्युनिटीज ने सिर्फ अपने फायदे के लिए हिस्सा लिया था। हर कोई अपने फायदे के लिए ही देख रहा है, हर कम्युनिटी अपने फायदे के हिसाब से देख रही है कि यार हम, हमें ये मिल जाए, हमें वो मिल जाए, इसलिए हमें आजादी चाहिए। सिंपल सी बात है। तो हमारे जो रिच पेजेंट कम्युनिटीज थी, जैसे कि गुजरात के पाटीदार्स, उत्तर प्रदेश के जाट्स, ये लोग ना कमर्शियल क्रॉप्स उगाया करते थे, यानी कि ऐसे फसल उगाया करते थे जिससे कि इनको काफी प्रॉफिट मिलता था। They were hard hit by the trade depression, falling prices, their cash income disappeared, they found it impossible to pay the government's revenue demand. Refusal of the government to reduce the revenue demand led to widespread resentment. अब ये लोग कमर्शियल क्रॉप्स उगाते थे, फिर क्या होता है, ट्रेड डिप्रेशन आता है, इनके क्रॉप्स का जो भाव है वो गिर जाता है, तो इनको पैसा नहीं मिल रहा था इनके क्रॉप्स के लिए। अब जब इनको पैसा नहीं मिल रहा था, इनकी कैश इनकम एक तरीके से गायब हो गई थी, इनकी कैश इनकम एक तरीके से डिसअपियर हो गई थी, तो बच्चों इनके पास पैसा नहीं था, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट इनसे जो है रिवेन्यू लेती थी। अब ये कह रहे भाई हमारी जेब में पैसा नहीं है तो हम आपको रिवेन्यू कैसे दे दें। ये उनसे गुजारिश करते हैं कि यार रिवेन्यू कम कर दो, बट वो मना कर देते हैं। वो कहते हैं भाई हम नहीं कुछ कम करेंगे, हमें हमारा रिवेन्यू पूरा दो। इस वजह से बच्चों ये लोग काफी गुस्सा हो जाते हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ, काफी क्रोधित हो जाते हैं, and that is the reason ये लोग जो है सिविल डिसोबीडियंस में हिस्सा लेते हैं। तो इनका ये रीजन था।
तो ये रिच पेजेंट्स जो है बहुत ज्यादा एंथुजियाज्म से, बहुत जोश जोश से जो है सिविल डिसोबीडियंस में हिस्सा लेते हैं। कुछ कुछ लोग जो डिसइंटरेस्टेड थे उनको भी पकड़ पकड़ के हिस्सा दिलवाते हैं। And Swaraj was a struggle against the high revenues. इन लोगों के लिए आजादी या इन लोगों के लिए स्वराज का क्या मतलब था कि ये लोग हाई रेवेन्यू जो ब्रिटिशर्स द्वारा लिया जा रहा था उसको कम करवाना चाहते थे, उसके खिलाफ ये लोग संघर्ष कर रहे थे, ठीक है। लेकिन ये लोग भी काफी निराश होते हैं जब जो मूवमेंट है वो कॉल ऑफ हो जाती है, जब मूवमेंट बंद हो जाती है 1931 में और रेवेन्यू रेट भी कम नहीं होते, तो कोई फायदा इनको लगता नहीं है। कहते भाई हमने तो इसलिए हिस्सा लिया था ताकि रेवेन्यू कम हो जाए, बट ना तो रेवेन्यू कम हुआ ना तो मूवमेंट सक्सेसफुल हुई, तो काफी निराशाजनक बच्चों इन लोगों को जो है निराशाजनक हो जाते हैं, निराशा फेस करनी पड़ती है लाइफ में। चलिए नेक्स्ट कम्युनिटी है पुअर पेजेंट्री। पुअर पेजेंट्स जो है बच्चों, अब जो गरीब किसान है ना वो दो दो लोगों से परेशान है। वो गरीब किसान अंग्रेजों से भी परेशान है, वो गरीब किसान अमीर किसानों से भी परेशान है, यानी कि जो लैंडलॉर्ड्स हैं। अब गरीब किसान का क्या है, गरीब किसान बच्चों अमीर जो लैंडलॉर्ड्स हैं उनकी जमीनों पे काम करता है, वो लैंडलॉर्ड्स उनसे रेंट लेते हैं, तो वो रेंट देने के पैसे नहीं है उसके पास, प्लस ब्रिटिशर उससे और रिवेन्यू ले रहे हैं, उसको ब्रिटिशर के पास देने को भी पैसा नहीं है। तो ये दो दो ग्रुप से परेशान है। पुअर पेजेंट्री सिर्फ रेवेन्यू डिमांड लोअर कम नहीं करना चाहते थे, लेकिन ये लोग टेनेंट्स थे, ये लोग किराएदार थे, ठीक है। ये जो है लैंडलॉर्ड्स की जमीनों पर काम किया करते थे, इनको लैंडलॉर्ड्स को रेंट देना पड़ता था उस जमीन पे काम करने का। लेकिन जब ट्रेड डिप्रेशन आता है तो इनको भी कैश इनकम नहीं मिल रही होती, जिसकी वजह से बच्चों ये ना तो रेंट भर पाते हैं ना तो ये ब्रिटिशर्स का रेवेन्यू दे पाते हैं, ठीक है। जिस वजह से हम लोग देखते हैं ये चाहते थे कि अनपेड रेंट जो है इनका, जो लैंडलॉर्ड्स इनसे रेंट लेना रह गया है वो रेमिट हो जाए, यानी कि वो माफ हो जाए, वो किराया माफ हो जाए, मत लो यार हमारे पास पैसा नहीं है। बट कोई भी नहीं माफ कर रहा था रेंट, और कांग्रेस जो है वो ये नो रेंट कैंपेन्स को सपोर्ट भी नहीं कर रही थी। अच्छा बच्चों, ये जो गरीब किसान है इनको कांग्रेस भी सपोर्ट नहीं कर रही है, क्यों? कांग्रेस क्यों नहीं सपोर्ट कर रही है? कांग्रेस क्यों नहीं सपोर्ट कर रही इनको?
गांधी जी इसलिए डिसअपॉइंटेड थे, हाँ बबल, बबल एक्स जो भी है, ठीक है, अ, बच्चे इसलिए वो डिसअपॉइंटेड थे क्योंकि जो गांधी जी डिमांड्स मनवाना चाहते थे वो मानी नहीं, अंग्रेजों ने उनकी एक नहीं सुनी, ठीक है, तो इस वजह से वो निराशाजनक रूप से वापस आ जाते हैं। जब किसी की कोई बात ही नहीं सुनेगा तो क्या करेगा वो इंसान, खुश थोड़ी हो जाएगा, गुस्सा ही होगा। यहाँ पर अब क्या हो रहा था, क्योंकि फिर लैंडलॉर्ड्स और बड़े किसान, बिल्कुल सही, बिल्कुल वैष्णवी आपने बिल्कुल सही बात करी है। तो बच्चों यहाँ पर हो क्या रहा था कि कांग्रेस पार्टी इन लोगों की नो रेंट कैंपेन्स को सपोर्ट नहीं करी थी, क्योंकि कांग्रेस पार्टी अमीर किसानों के सपोर्ट में थी और कांग्रेस पार्टी को ही लग रहा था कि भाई अगर हम ये गरीब किसानों की नो रेंट कैंपेन्स को सपोर्ट करते हैं तो कल को अमीर किसान जो है, जो लैंडलॉर्ड्स हैं, जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, वो तो हमसे सड़ जाएँगे, वो तो गुस्सा हो जाएँगे हमसे, इस वजह से ये गरीबों को सपोर्ट नहीं कर रहे थे। फिर आगे देखिए नेक्स्ट है इंडियन मर्चेंट्स इंडस्ट्रियलिस्ट, जो हमारे बड़े-बड़े व्यापारी थे, जिन जो बड़े-बड़े इंडस्ट्रियल ओनर्स थे, उन्होंने क्यों हिस्सा लिया था। तो बच्चों फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान जब ब्रिटिशर्स अपने देश में डिफेंस वगैरह इन सब चीज़ों में बिजी थे, तो उस टाइम पे हमारी इंडियन इंडस्ट्रीज जो है ग्रो करती हैं, क्योंकि उस टाइम पे हमें ब्रिटिश जो डिमांड, जो बाहर से डिमांड्स आ रही थी उन्हें भी पूरा करना था, प्लस डोमेस्टिक भी एक डिमांड क्रिएट हुई थी गुड्स की, उसको भी पूरा करना था। तो इंडस्ट्रियलिस्ट ने बहुत प्रॉफिट भी कमाया था, इंडस्ट्रीज बहुत बूम भी करी थी। Keen on expanding their business, they now reacted against the colonial policies that restricted business activities. अब ये लोग जो है अपना बिजनेस एक्सपैंड करना चाहते थे, ये लोग अपना बिजनेस बढ़ाना चाहते थे, ये लोग उन सभी कॉलोनियल पॉलिसीज के खिलाफ थे। तो बच्चों जितनी भी ब्रिटिशर्स ने ऐसी पॉलिसीज बना रखी थी जिससे कि एक तरीके से बिजनेस एक्टिविटीज को रिस्ट्रिक्ट करा जाता था, रोका जाता था, उन सभी के ये लोग खिलाफ थे। They wanted protection against imports of foreign goods and a rupee sterling foreign exchange ratio that would discourage imports. तो ये जो है फॉरेन गुड्स का जो इंपोर्ट होता था, फॉरेन गुड्स जो बाहर से आए थे उनके इंपोर्ट के खिलाफ ये प्रोटेक्शन चाहते थे, प्लस ये चाहते थे और rupee sterling foreign exchange ratio that would discourage imports. बच्चों तो बेसिकली हमारे इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट और मर्चेंट्स क्या चाहेंगे कि इंडिया के अंदर जो इंडस्ट्रीज हैं, इनकी इंडस्ट्रीज वो एक्सपैंड हो, वो और ज़्यादा प्रॉफिट कमाए और बाहर से जो इंपोर्ट्स आ रहे हैं वो कम से कम हो जाए, तो वही चाहते थे ये लोग, ठीक है। बेसिकली अपने बिजनेस इंटरेस्ट को ऑर्गेनाइज करने के लिए इन्होंने दो ऑर्गेनाइजेशंस भी बनाई, जैसे कि इंडियन इंडस्ट्रियल कमर्शियल कांग्रेस और FICCI, federation of Indian chamber of commerce and industries. तो ये दो ऑर्गेनाइजेशंस का नाम याद रखिएगा। उसी के साथ साथ मैं फटाफट आगे चल रही हूँ। बहुत सारे प्रोमिनेंट बड़े बड़े दिग्गज इंडस्ट्रियलिस्ट जैसे पुरुषोत्तम दास, ठाकुर दास, जी डी बिरला, ये सारे लोग कॉलोनियल कंट्रोल के ऊपर अटैक करते हैं, सिविल डिसोबीडियंस को सपोर्ट करते हैं, क्योंकि इन्हें लग रहा था कि शायद सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के थ्रू हमारी ये जो रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाती हैं बिजनेसेस पर, ट्रेड पर, ये सभी हट जाएँगी, ठीक है।
ये लोग बच्चों बोलते हैं ना तो हम बाहर से आए हुए सामान को फाइनेंस करेंगे, ना तो उसको बिकने देंगे, ना खरीदेंगे। मैक्सिमम बिजनेसमैन स्वराज को एक ऐसा समय देखने लगे कि जब कॉलोनियल रिस्ट्रिक्शंस जो हैं बिजनेस के ऊपर वो नहीं रहेंगी, हट जाएंगी और हमारा बिजनेस और एक्सपैंड होगा। लेकिन सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के फेलियर के बाद ये बिजनेस ग्रुप्स अब इंटरेस्टेड नहीं थे, ठीक है, they were not not enthusiastic और प्लस मिलिटेंट एक्टिविटीज फैल रही थी। They were worried about prolonged disruption of business well as the growing influence of socialism among the younger members of the Congress. Plus बच्चों चीजों को जो है एक तरीके से आ, बात की जा रही थी सोशलिज्म, सोशलिज्म का जो आइडियोलॉजी है, सोशलिज्म क्या बोलता है, गवर्नमेंट कंट्रोल की बात करता है, और सोशलिज्म की आइडियोलॉजी इस टाइम पे कांग्रेस के लोगों के बीच में फैल रही थी, जहां पर वो ये बोल रहे थे कि जितने देश के एसेट होने चाहिए वो सरकार के पास होने चाहिए। इस वजह से भी इन सबको दिक्कत हो रही थी कि भाई ऐसा तो नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर हम प्राइवेट इंडिविजुअल्स का क्या होगा, ठीक है। तो ये अभी एंथुजियास्टिक नहीं थे, ऑलराइट। प्लस देखिए क्या होता है, फिर आती है वर्किंग क्लास। अब वर्किंग क्लास बच्चों फिर से वो लोग आ गए जो कि इंडस्ट्रीज में वर्कर्स की तरह काम करते थे। ये लोग अंग्रेजों से भी परेशान थे, ये लोग अपने इंडस्ट्रियल ओनर्स से भी परेशान थे, ठीक है। तो जो गरीब इंसान है ना वो दो दो लोगों से परेशान है। अमीर को तो सिर्फ ब्रिटिशर्स की टेंशन है, गरीब को ब्रिटिशर्स की भी टेंशन है और अपने ओनर की भी टेंशन है। ये लोग सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में ज्यादा नंबर्स में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, सिर्फ नागपुर रीजन में थोड़ा बहुत पार्टिसिपेशन देखने को मिलता है। इंडस्ट्रियलिस्ट जो है कांग्रेस पार्टी के नजदीक आ रहे होते हैं और इसी वजह से वर्कर्स कांग्रेस पार्टी से दूर जा रहे होते हैं। तो कांग्रेस और इंडस्ट्रियल ओनर साथ में, और इसलिए वर्कर्स उनसे दूर भागने की कोशिश कर रहे हैं। But in spite of that some workers did participate in the civil disobedience movement, selectively adopting some of the ideas of the Gandhian programme. कुछ वर्कर्स फिर भी जो है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में हिस्सा लेते हैं, गांधीयन प्रोग्राम की थोड़े बहुत चीजों को अडॉप्ट भी करते हैं। रेलवे वर्कर्स स्ट्राइक करते हैं 1930 में, और जो डॉक वर्कर्स थे यानी कि बच्चों जो शिप में लोडिंग अनलोडिंग का काम करते हैं वो भी एक स्ट्राइक करते हैं इन 1932। 1930 में बहुत से वर्कर्स जो कि छोटा नागपुर की टिन की माइंस में काम करते थे वो लोग गांधी कैप्स पहनकर पार्टिसिपेट करते हैं बॉयकॉट और प्रोटेस्ट रैलीज में। साथ ही में कांग्रेस जो है it was reluctant to include the workers demand as part of its programme of struggle. Congress जो है बच्चों वो एक तरीके से थोड़ी रिलक्टेंट थी, वो ज्यादा एंथुजियास्टिक नहीं थी, ठीक है, और वर्कर्स की डिमांड को वो अपने स्ट्रगल का हिस्सा नहीं बनाना चाहती थी, क्योंकि वही बात है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी इंडस्ट्रियल ओनर्स के साथ थी। अब उसको लग रहा था कि अगर मैं वर्कर्स की डिमांड को सपोर्ट करूंगा तो ओनर मेरे से चिढ़ जाएगा, तो यही वाली चीज हो रही थी यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अब बच्चों यहाँ पर लास्ट ग्रुप आता है, वो है महिलाएं। महिलाएं, क्या होता है महिलाओं के साथ? फटाफट से एक तो ना क्लास में मैं देख रही हूँ हमें जो है एक घंटा दो घंटे होने वाले हैं, और यहाँ पर मैं बच्चों का जो है जोश, बच्चों मैं अपना फ़ोन ज़रा चार्ज पे लगा दूँ, नहीं तो मेरे फ़ोन में बैटरी नहीं रहेगी, ठीक है। तो एक सेकेंड, फटाफट से मेरे को एक तो थोड़ा जोश ठंडा नहीं होना चाहिए, फटाफट से मेरे को फायर इमोजी के साथ जल्दी जल्दी से वो करो। यहाँ पर चार्जिंग कर लें थोड़ी सी, चलिए, all right, I just hope it doesn't fall down. चलो नीचे रख देते हैं, हाँ जी ठीक है, चलिए, all right all right all right. चलिए बच्चों महिलाओं की बात कर लेते हैं। विमेन जो है बहुत एंथुजियास्टिक सपोर्टर्स थी सिविल डिसोबीडियंस की, बहुत बड़े नंबर्स में महिलाओं ने हिस्सा भी लिया। Large scale participation, protest marches में हिस्सा लेती हैं। नमक जब बनाया गया तो उसको भी इन्होंने मैन्युफैक्चर करा। गांधी जी के साथ भी बहुत सी महिलाएं जो थी वो डांडी मार्च में गई थी बच्चों। फॉरेन क्लॉथ को पिकेट भी करा है, लिकर शॉप्स को भी पिकेट करा है इन्होंने। बहुत सी महिलाएं जेल भी गई हैं। साथ ही में अर्बन एरियाज के अंदर जो हमारे शहर थे वहां पे महिलाएं जो थी, जो कि हिस्सा ले रही थी, वो हाई कास्ट फैमिलीज को बिलोंग करती थी, ऊंची जाति की महिलाएं थी। और रूरल एरियाज के अंदर भी जो महिलाएं पार्टिसिपेट कर रही थी वो अमीर घरानों से थी, अमीर किसान घरानों से महिलाएं आ रही थी। तो बेसिकली हम लोग देखते हैं कि पार्टिसिपेशन जो महिलाओं का रहा है वो उन महिलाओं का रहा है जो ज्यादातर अपर कास्ट हाउसेस से आ रही हैं, ठीक है, from the rich families, all right, from the high caste families. Now what happened was they began to see service to the nation as a sacred duty of women. ये महिलाएं जो हैं अपनी एक तरीके से एक ड्यूटी मानने लगती हैं कि यार देश के लिए हम जो कर रहे हैं वो एक सेवा की तरह है, है ना, ठीक है, देश के लिए हम जो कर रहे हैं वो एक सेवा है और सेवा की तरह हम ये सब कर रहे हैं। This increased public role did not necessarily mean any radical change in the way the position of women was visualized. यार एक तरीके से महिलाओं का ये जो ज्यादा से ज्यादा हिस्सेदारी देखने को मिल रही है मूवमेंट में, उसका ये मतलब नहीं था कि महिलाओं की जो सामाजिक पोजीशन थी उसमें चेंज आ रहा है। ऐसा नहीं था कि अब जो है आदमी औरत को बराबर लोग मानने लग गए थे, नहीं, अभी भी सामाजिक तौर पर महिलाओं को वही देखा जाता था कि भाई महिला तो घर तक ही सीमित है, घर में खाना बनाएगी, अपने पति का ख्याल रखेगी, अपने ससुराल वालों का ख्याल रखेगी, अपने बच्चों का ख्याल रखेगी, वही पोजीशन थी, उसमें कोई चेंज नहीं आता है। गांधी जी भी यही बोलते थे कि it was the duty of the women to look after the home and hearth, be good mothers and good wives, कि घर में ख्याल रखो, घर का ख्याल रखो। हर्थ क्या होता है? तो फायर प्लेस, तो मतलब एक तरीके से भाई घर में रहो, ठीक है, अच्छी माएँ बनो, अच्छी बीवियां बनो। गांधी जी तक ये बात बोल रहे हैं, बताओ भाई, वेरी गुड। फिर बच्चों होता क्या है, for a very long time Congress में भी महिलाएं जो है कोई भी अथॉरिटी की पोजीशन को होल्ड नहीं कर रही थी, क्योंकि उनका सोशली जो रोल है वो अभी वही था। हर जगह मेल डोमिनेटेड सोसाइटी थी, मेल डोमिनेटेड चीजें ही चल रही थी, पॉलिटिक्स में भी वही सब हो रहा था, ठीक है। तो ये सब होता है। और अब हम आ जाते हैं लिमिट्स ऑफ सिविल डिसोबीडियंस को समझने के लिए। बच्चों थोड़ी ही देर में हम लोग, मतलब एक तरीके से मेरे को लगता है ये टॉपिक है और उसके बाद एक और टॉपिक है, सो हमारी क्लास बहुत जल्दी अभी खत्म होने वाली है, मेजरली पंद्रह बीस मिनट की और क्लास है, ठीक है। तो ढंग से समझ लो यार चीजों को, ढंग से समझ लोगे तो तुम्हारे लिए भी अच्छा है, मेरे लिए भी अच्छा है अभी, है ना, ठीक है। तो ध्यान से समझ लीजिए, ध्यान से, ध्यान से, बिल्कुल ढंग से ध्यान दीजिए थोड़ा। और देखो बच्चों, लिमिट्स ऑफ सिविल डिसोबीडियंस का मतलब है कि सिविल डिसोबीडियंस में क्या-क्या कमियां रह गई थी, क्या-क्या ऐसी दिक्कत आ गई थी सिविल डिसोबीडियंस के अंदर, ठीक है। What were the limitations, why some groups did not participate in the civil disobedience movement. उसमें सबसे पहला ग्रुप आता है अनटचेबल्स का। अब आप सभी को पता है कि यार अनटचेबल्स कौन थे। एक टाइम पर कास्ट सिस्टम चलता था, कास्ट सिस्टम के अंदर बोला जाता था ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्रास, वैश्यास, और एक ग्रुप ऐसा था जिसको किसी कास्ट में ही नहीं डाला गया, जिनको बोल दिया गया आउटकास्ट, कि ये तो किसी कास्ट को ही नहीं बिलोंग करते, ठीक है, जिनको बिल्कुल कोई दर्जा ही नहीं दिया गया, अनटचेबल्स यानी कि अछूत। अछूत बच्चों देखो सु, सुनकर ही कितना गलत लगता है, तो आप सोचो कि जो लोग अनटचेबल्स थे उनको कैसा लगता होगा। तो यहाँ पर हो क्या रहा था, They had begun to call themselves Dalit or oppressed from the 1930s. For a very long time, the Congress had ignored the Dalits for fear of offending the Sanatanis, the conservative high caste Hindus. But Mahatma Gandhi declared that Swaraj would not come for a hundred years if untouchability was not eliminated. तो ये लोग ना अपने आप को एक तरीके से दलित्स बुलाने लगते हैं, ऑप्रेस्ड बुलाने लगते हैं, क्योंकि इनको ऑप्रेस किया जाता था, बाकी कास्ट ग्रुप्स द्वारा इनको दबा कर रखा जाता था, ठीक है। कांग्रेस ने बहुत लंबे समय तक दलित्स को इग्नोर करा था, क्योंकि उनको ऐसा लगता था कि अगर हम दलित्स का साथ देंगे या दलित्स के लिए कुछ बेहतर करने की कोशिश करेंगे तो हम लोग सनातनीज जो हैं उनको ऑफेंड कर देंगे, सनातनीज बुरा मान जाएंगे। Who were the Sanatanis? Sanatanis were the high caste Hindus, ठीक है। तो इस डर से कांग्रेस पार्टी भी इनको सपोर्ट नहीं करती थी। बट गांधी जी जरूर इस चीज में मानते थे कि स्वराज तब तक नहीं आएगा जब तक अनटचेबिलिटी हटती नहीं है। और गांधी जी बच्चों खुद जो है एक तरीके से टॉयलेट्स क्लीन करते थे, ताकि जो भंगी होता था उस टाइम पे, भंगी उस कास्ट को बोलते थे जो टॉयलेट साफ करते थे, ठीक है। तो सबसे एक घटिया नीचा काम माना जाता था, तो गांधी जी ने उनके काम को भी एक तरीके से इज्जत प्रोवाइड करने के लिए खुद ही टॉयलेट साफ करना चालू कर दिया। साथ ही में हरिजन्स बुलाते थे गांधी जी अनटचेबल्स को कि हरि के जन मतलब हरि के बच्चे, भगवान के बच्चे, ठीक है, तो वो सब बोलते थे। उसी के साथ साथ ही ऑर्गेनाइज सत्याग्रह। बच्चों गांधी जी ने सत्याग्रह भी ऑर्गेनाइज करा ताकि अनटचेबल्स जितने भी लोग हैं उनको जो है टेम्पल्स, मंदिरों में एंट्री मिल सके, उनको जो है पब्लिक जो चीज़ें, पब्लिक वेल्स हैं, कुएँ हैं, टैंक्स हैं, रोड्स हैं, स्कूल्स हैं, उन सब में एंट्री दिलवा सके, क्योंकि उस टाइम पे उन लोगों को ये बेसिक फैसिलिटीज भी यूज करने नहीं दी जाती थी, मंदिरों में तक घुसने नहीं दिया जाता था, क्योंकि ऐसा माना जाता था कि उनके टच से जो है चीज़ें पल्यूट हो जाएंगी। सो गांधी जी ने उनके लिए सत्याग्रह ऑर्गेनाइज करा, खुद से जो है टॉयलेट साफ करने का काम करा। उसके बाद अपर कास्ट लोगों को भी, जो ऊंची जाति के लोग होते थे उनको भी वो मनाते थे, परसुएट करते थे कि यार आप भी अनटचेबिलिटी का जो सिन है ना, ये जो गुनाह है, इसको छोड़ दो और एक्सेप्ट कर लो उन लोगों को। बहुत से दलित लीडर्स अपने आप को पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस में ऑर्गेनाइज करने लग जाते हैं, अपने लिए रिजर्वेशन मांगने लग जाते हैं, एक सेपरेट इलेक्टोरेट मांगने लग जाते हैं। उन लोगों, बच्चों अब दलित्स को ना लगता है कि यार हमारी स्थिति तभी सुधर पाएगी जब हमारे पास पॉलिटिकल पावर आएगी। इस वजह से वो लोग अपने आप को ऑर्गेनाइज करने लगते हैं, अपने पॉलिटिकल ग्रुप्स बनाने लगते हैं, अपने रिजर्वेशन मांगने लगते हैं, बोलते हैं कि हमें एक सेपरेट इलेक्टोरेट दे दो। सेपरेट इलेक्टोरेट का मतलब है कि एक ऐसा क्षेत्र दे दो, एक ऐसा चुनावी क्षेत्र दे दो जहां पे सारे वोटर्स भी दलित हों, जहां पे सारे वोटर्स भी दलित हों और जो लीडर जिसको चूज करना है वो लीडर भी दलित हो। पूरा एरिया ही ऐसा हो जहां पे वोटर्स भी दलित हो और लीडर्स भी दलित हो। तो ये वाली डिमांड वो कर रहे थे, which was the demand for a separate electorate. Separate area दे दो, सेपरेट इलेक्टोरेट दे दो जहां सारे वोट देने वाले भी दलित हैं, चुनने वाला लीडर भी दलित है। और बच्चों दलित पार्टिसिपेशन सिविल डिसोबीडियंस में इस वजह से बहुत कम रहा, पर्टिकुलरली उन जगहों में काफी ज्यादा कम रहा जहां पे दलित्स की पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रांग थी। अब यहाँ पर बी आर अंबेडकर जी दलित्स को डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन में ऑर्गेनाइज कर लेते हैं 1930 में, और एक लड़ाई चलती है अंबेडकर वर्सेस गांधी। क्योंकि बच्चों अंबेडकर जी और गांधी जी के बीच में लड़ाई क्यों चल रही थी? अरे मैम अभी तो अंग्रेज से लड़ रहे थे, अभी आपस में लड़ रहे हैं, क्यों लड़ रहे हैं? क्योंकि बच्चों अंबेडकर जी ने यहाँ पर डिमांड कर ली सेपरेट इलेक्टोरेट की, और गांधी जी बिल्कुल इस डिमांड के खिलाफ थे। ठीक है, When the British government conceded Ambedkar's demand, Gandhiji began a fast unto death, believed that it would slow down the process of their integration into the society. तो बच्चों दलित्स को एक सेपरेट इलेक्टोरेट, अभी अभी मैंने आपको सेपरेट इलेक्टोरेट बताया था कि एक ऐसा यूनिट, पॉलिटिकल यूनिट जहां पे वोटर भी दलित रहेंगे और लीडर भी दलित रहेगा, इसकी डिमांड करी। अंग्रेजों ने डिमांड मान ली तो गांधी जी को गुस्सा आ गया। गांधी जी कहते कि अब मैं एक ऐसे व्रत पे जा रहा हूं, एक ऐसे फास्ट पे जा रहा हूं, कुछ नहीं खाऊंगा, फास्ट अनटू डेथ। अगर आपने ये चीज मान ली और अगर ये चीज कर ली तो मैं सही में कुछ नहीं खाऊंगा, I will fast unto death, मैं मर जाऊंगा, भूखा रहूंगा तब तक, ठीक है। और वो ऐसा इसलिए कर रहे थे बच्चों क्योंकि उनके हिसाब से सेपरेट इलेक्टोरेट से जो दलित्स है वो हमेशा उनको लगता था अलग ही रहेंगे, सोसाइटी में बाकी लोगों के साथ घुल मिल नहीं पाएंगे, उनको कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा, अलग ही रह जाएंगे ऐसे। बट गांधी जी यहाँ पे बोलते थे कि दलित्स को हम instead of a separate electorate उनको हम रिजर्व्ड सीट प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। उसका ये मतलब होता है जैसे जनरल इलेक्टोरेट, जनरल इलेक्टोरेट की बात गांधी जी करते थे कि ठीक है यार दलित्स बहुत पीछे रह गए, मान लिया, हम क्या करेंगे, सीट जो होगी सीट को रिजर्व कर देंगे, लीडर दलित ही चूज करा जाएगा, लेकिन वोटर्स जो हैं वो सारे जनरल रहेंगे, जो भी उस जगह में लोग रहते हैं वही वोटर रहेंगे, बट लीडर की जो सीट है उसको रिजर्व कर लिया जाएगा कि हाँ दलित। जो आजकल के टाइम में होता है यार रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसी, कि क्या होता है कि जैसे ये एक चुनाव क्षेत्र है, यहाँ पर जो सीट है वो आपने रिजर्व कर दी कि ओबीसी के लिए, that means other backward caste का ही जो व्यक्ति है वही वहां पर इलेक्शन में खड़ा होगा, वही वहां पे जीत सकेगा। लेकिन वोट तो सारे ही कर सकते हैं ना, ये मत करो कि वोट भी सिर्फ उसको ओबीसी वाले देंगे या वोट भी सिर्फ उसको दलित ही लोग दे सकेंगे, डोंट do that. तो गांधी जी यहाँ पे जनरल इलेक्टोरेट की बात कर रहे थे, अंबेडकर जी यहाँ पे सेपरेट इलेक्टोरेट की बात कर रहे थे, जिस वजह से इनके बीच में होती है लड़ाई, जिस वजह से गांधी जी व्रत पे चले जाते हैं। बट बाद में बच्चों अंबेडकर जी गांधी जी की बात मान लेते हैं और इन दोनों के बीच में साइन किया जाता है पूना पैक्ट इन सितंबर 1932। पूना पैक्ट के साइन होने के बाद में डिप्रेस्ड क्लासेस जितने भी दलित थे उनको जो है रिजर्वेशन मिलती है सेंट्रल लेवल पे, प्रोविंशियल लेवल पे, मतलब राज्य सरकारों में भी और केंद्रीय सरकार में भी, एंड वोट उनको जनरल इलेक्टोरेट यानी कि जनरल पॉपुलेशन द्वारा ही किया जाएगा। ये जो दलित मूवमेंट थी कंटिन्यू होती है और कांग्रेस की तरफ तो ये लोग थोड़ा नेगेटिव ही रहते हैं, ठीक है। तो ये सब होता है। उसके बाद दूसरा लिमिटेशन था मुस्लिम्स। बच्चों मुस्लिम्स जो थे नॉन कॉपरेशन के टाइम पे तो खिलाफत इशू की वजह से उन्होंने काफी बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया था, लेकिन जैसी नॉन कॉपरेशन खत्म होती है बहुत से मुस्लिम्स कांग्रेस पार्टी से एलिनेटेड फील करते हैं। उन्हें लगता है कि यार कांग्रेस पार्टी ना बहुत गलत है, उन्हें लगता है कि हम, हम जो मुस्लिम्स हैं हमारी कोई डिमांड्स नहीं सुन रहा है और कांग्रेस पार्टी अपने आप में लगी रहती है। तो काफी एलिनेटेड फील करने लगे, उन्हें लगा कि हम इस देश का हिस्सा नहीं है, हमें जो है ये लोग इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, हमसे ये लोग कुछ पूछते नहीं है, हमारे साथ मतलब गलत हो रहा है, व्हाटएवर। मिड 1920 से कांग्रेस पार्टी ओपनली हिंदू ऑर्गेनाइजेशंस के साथ एसोसिएट होने लगती है, जैसे कि हिंदू महासभा के साथ, और इस वजह से भी मुस्लिम जो है वो और ज्यादा दूर जा रहे थे। हिंदू मुस्लिम कम्युनल क्लैशेस होते हैं, राइट्स होते हैं बहुत सी सिटीज में। बच्चों जो कम्युनल क्लैशेस हैं, जो धर्म के नाम पर जो है बहुत ज्यादा यहाँ पर लड़ाई झगड़े चल रहे थे, वो और बढ़ने लगते हैं। और साथ ही में हम लोग देखते हैं कहीं पर तो दंगे भी होने लगते हैं। कांग्रेस मुस्लिम लीग दो पार्टीज, इन्होंने बहुत एफर्ट्स करे ताकि ये लोग एक तरीके से साथ में आ सके, अलायंस फॉर्म कर सके। 1927 में ऐसा लगा कि ऐसा हो भी सकता है कि क्या पता ये जो नफरत है ये दोस्ती में बदल जाए, बट हुआ नहीं। जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना जो कि मुस्लिम लीग के लीडर थे, he was willing to give up the demand of separate electorates if Muslims were assured reserved seats in the Central Assembly and representation in proportion to population in the Muslim-dominated provinces.
बच्चों यहाँ पे जिन्ना जी भी सेपरेट इलेक्टोरेट की ही बात कर रहे थे मुस्लिम्स के लिए, बट वो कहते हैं कि ठीक है मैं सेपरेट इलेक्टोरेट की जो डिमांड है इसको छोड़ दूंगा अगर मुस्लिम्स को सेंट्रल लेवल पर रिजर्वेशन मिलती है in proportion to the population in the Muslim dominated provinces. समझ रहे हो? तो जिन्ना बोलते हैं कि सेपरेट इलेक्टोरेट छोड़ देंगे, आप क्या करो, आप हमें सेंट्रल लेवल पर उस हिसाब से रिजर्वेशन दे दो जितनी हमारी पॉपुलेशन हमारे डोमिनेटेड एरियाज में है, मतलब जहां पे हम बहुसंख्यक रूप में मौजूद हैं उस प्रपोर्शन में हमको रिजर्वेशन दे दो, ठीक है। तो ये भी चीज जो है क्या होता है, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होती है जहां पे सारी पार्टीज जो है जाती हैं 1928 में, लेकिन जो एम आर जयकर होते हैं हिंदू महासभा के, वो मना कर देते हैं कि भाई ऐसा कुछ नहीं होगा, ये सब नहीं मिलेगा। और जब बच्चों सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट हुई थी तो उस टाइम पे दोनों ही कम्युनिटीज के बीच में काफी टेंशन थी, काफी डिस्ट्रस्ट था, कोई कम्युनिटी दूसरी कम्युनिटी पे बिल्कुल विश्वास नहीं करती थी। और इसी वजह से हम लोग देखते हैं कांग्रेस से हट गई थी मुस्लिम लीग और मुस्लिम्स, एंड, uh, ये लोग जो है साथ में आके स्ट्रगल नहीं कर पा रहे थे। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में तो बिल्कुल भी हिस्सा लेने को इंटरेस्टेड नहीं थे मुस्लिम्स, एंड उनको ये लग रहा था कि मुस्लिम्स जो है भारत में एक माइनॉरिटी की तरह रह जाएंगे और कल को उनकी कोई एक नहीं सुनेगा, कल को उनके लिए कोई भी कुछ नहीं करेगा, तो वो इस देश का हिस्सा ही अपने आप को महसूस नहीं कर रहे थे। तो this, this is the reason कि Muslims did not participate in the civil disobedience movement. अब हम लोग एक तरीके से चैप्टर के लास्ट टॉपिक पर आ गए हैं और वो टॉपिक है बच्चों the sense of collective belonging. आप लोग बच्चों जब इंडिया का मैच देखते हो, जब वंदे मातरम का गाना सुनते हो, जब हमारा झंडा लहराता हुआ देखते हो, तो आपके अंदर क्या फीलिंग आती है? क्या आपके अंदर एक पेट्रियोटिक फीलिंग आती है? क्या आपके अंदर एक गर्व की भावना आती है? तो वही भावना को क्रिएट करने की कोशिश की जा रही थी, सारे के सारे इंडियंस को एकजुट करने की कोशिश की जा रही थी। देखो हर किसी की अलग पहचान होगी, कोई अपने आप को हिंदू बोलता है, कोई मुस्लिम बोलता है, कोई सिख बोलता है, कोई ईसाई बोलता है, कोई ब्राह्मण बोलता है, कोई क्षत्रिय बोलता है, कुछ भी बोलता है, लेकिन at the end of the day everyone is an Indian. And उन लोगों के अंदर वही जो पहचान है कि भारतीय होने की पहचान, उसको लाने की कोशिश की जा रही थी through the sense of collective belonging. It means that people began to believe that they were part of the same nation. लोगों को जब ये लगने लग जाए कि हाँ हम सब एक ही देश का हिस्सा है, हम सब पहले भारतीय हैं फिर हम कुछ हैं, हिंदू मुसलमान हम बाद में हैं, पहले हम भारत देश का हिस्सा हैं। और बच्चों इसी फीलिंग को लाने की कोशिश की जा रही थी थ्रू डिफरेंट डिफरेंट वेज। सबसे पहले भारत माता, जो कि भारत इंडिया की एलिगरी है, फीमेल फिगर है जो कि देश को रिप्रेजेंट करती है, उनकी इमेज को बनाया जाता है। हम लोग देखते हैं सबसे पहले बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी ने भारत माता को क्रिएट करा इन हिज इमेजिनेशन, ठीक है।
एटीन सेवेंटीज में वंदे मातरम गाना भी इन्होंने लिखा है, जहां पर एक तरीके से it is a hymn to the motherland, हमारी जो मातृभूमि है भारत, उसके लिए एक गाना वंदे मातरम इन्होंने लिखा था। बाद में इनकी जो नॉवल थी आनंद मठ, उसके अंदर वंदे मातरम को इंक्लूड करा गया था और बच्चों जो बंगाल के अंदर स्वदेशी मूवमेंट चली थी वहां पे लोगों ने वंदे मातरम गाया भी था। फिर इस इमेज को क्रिएट तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने करा था, लेकिन इसको पेंट किसने करा? हम लोग देखते हैं अबनींद्रनाथ टैगोर ने अपनी फेमस इमेज भारत माता की पेंट करी, जहां पे भारत माता बिल्कुल एक साधु सी लग रही है, है ना। भारत माता एक एसेटिक साधु जैसी फिगर है, काम है, कंपोज है, बिल्कुल शांत स्वभाव की, है ना, एंड स्पिरिचुअल टाइप की लग रही है, एज you can see. उसी के साथ साथ हम लोग देखते हैं नेक्स्ट यहाँ पर किया गया a movement to revive the Indian folklore. Bharat के जो लोक संस्कृति है, लोक संस्कृति को वापस लाने की कोशिश की जा रही थी। यार हम लोग हमेशा ये सोचते हैं कि वेस्टर्न कल्चर को हम अडॉप्ट कर लें, हम लोग इंग्लिश गाने सुने, हम लोग हम लोग इंग्लिश मूवियां देखें, हम लोग अंग्रेजों की तरह तैयार हों, तो हम लोग एक तरीके से वेस्टर्नाइज हो रहे हैं। बट यहाँ पर बच्चों आपको आपकी संस्कृति से वो कराया, परिचित कराया जा रहा था कि बाहर की संस्कृति नहीं, अपनी संस्कृति पे गर्व करना सीखो। इंडियन फोकलोर को रिवाइव करने की कोशिश की जा रही थी, जहां पे बच्चों हमारे बहुत से नेशनलिस्ट जो हैं, हमारी लोक कथाएं जो गाई जाती थी गांव वगैरह के अंदर, उनको रिकॉर्ड करने लग गए, फोक सॉन्ग्स को रिकॉर्ड करने लग गए। ये जो हमारी लोक कथाएं, लोकगीत थी, ये सारी चीजें जो है हमारे भारत के ट्रेडिशनल कल्चर के बारे में हमको बताती थी, जो कि ब्रिटिशर्स द्वारा और आउटसाइड फोर्सेस द्वारा डैमेज कर दिया गया था। ठीक है, so this all was being done. उसी के साथ साथ बंगाल के अंदर रविंद्रनाथ टैगोर जो थे, बच्चों आप सभी रविंद्रनाथ टैगोर को जानते हो। रविंद्रनाथ टैगोर ने कौन सी चीज लिखी है? नेशनल एंथम किसने लिखा है? रविंद्रनाथ टैगोर अपने आप जो है बैलेड्स, शूरवीर गाथाएं, नर्सरी राइम्स, मिथ्स, ये सारी जो पुरानी पुरानी कथाएं थी इनको कलेक्ट करने लग गए और बंगाल के अंदर इन्होंने फोक रिवाइवल की मूवमेंट को लीड करा। ठीक है बच्चों, फोक रिवाइवल एक तरीके से हमारी लोक संस्कृति को फिर से रिवाइव करना चाहते थे, फिर से ही wanted to bring it back to life, so he was doing that. उसी के साथ मद्रास के अंदर नेताशा शास्त्री जो थे, उन्होंने एक फोर वॉल्यूम कलेक्शन जो है तमिल फोक टेल्स की उसको पब्लिश करा, जिसको बोला जाता था the folklore of southern India. ठीक है, सो ये सारी चीजें हो रही थी। उसी के साथ थर्ड पॉइंट है, देखिए ट्राई कलर फ्लैग। हम लोग देखते हैं तीन रंग का जो झंडा है, देखिए ड्यूरिंग the स्वदेशी मूवमेंट, स्वदेशी मूवमेंट के दौरान जो बंगाल में चल रही थी, यहाँ पर एक तीन रंग का झंडा जो है, ट्राई कलर फ्लैग जो है, रेड ग्रीन येलो, इसको डिजाइन करा गया था। अब झंडे को देख के यार एक गर्व हो जाता है आपको देश के ऊपर। तो झंडा सबसे पहले स्वदेशी मूवमेंट के थ्रू बनाया गया था। यहाँ पर आठ लोटस थे, आठ कमल के फूल हैं, ऊपर आप देख सकते हो हरे रंग पर, और ये आठ लोटसेस रिप्रेजेंट करते थे ब्रिटिश इंडिया की प्रोविंसेस को। उसी के साथ साथ यहाँ पे चंदा मामा और सूरज भी बनाए गए हैं, क्रेसेंट मून है, आधा ऐसा चांद है जो कि हिंदूज और मुस्लिम्स को रिप्रेजेंट कर रहा है।
1921 में गांधी जी ने भी एक फ्लैग डिजाइन करा जो कि व्हाइट ग्रीन रेड कलर का है, जिसके बीच में एक चरखा बना हुआ है। चरखा का मतलब था बच्चों, it this charkha represented the Gandhian ideal of self help. यानी कि बच्चों गांधी जी का जो आइडियल था, उनका जो प्रिंसिपल था, जहाँ पे वो आत्मनिर्भर होने की बात करते थे कि हमें इंडिया में ही जो है कपड़ा प्रोड्यूस करना चाहिए, बाहर का कपड़ा नहीं पहनना चाहिए, ऑल ऑफ that. तो ये चरखा उसी को रिप्रेजेंट करता था। Spinning wheel in the centre, Gandhian ideal of self help. फिर जो है चौथी चीज जो हमने करी, that was the reinterpretation of history. ठीक है बच्चों, देखिए लास्ट चीज जो हमने करी that was the री इंटरप्रिटेशन, मतलब फिर से मतलब को समझना किसी चीज का, किस मतलब को समझ रहे हैं, अपने इतिहास को फिर से समझ रहे हैं। तो बच्चों देश के अंदर गर्व लाने के लिए इंडियन हिस्ट्री को एक अलग तरीके से देखने की जरूरत थी। अभी तक क्या हो रहा था, क्योंकि ब्रिटिशर्स जो थे ना, उन्होंने इंडियंस के दिमाग में क्या सोच डाल दी थी कि यार इंडियंस जो है ना काफी पिछड़े हुए लोग हैं, काफी गवार हैं, काफी पुराने ख्यालात के हैं, काफी अनपढ़ हैं, ये लोग खुद से अपने ऊपर शासन नहीं कर सकते हैं, इस वजह से हम, because we are educated, we are white, we are ruling over them. तो ब्रिटिशर्स इस तरीके से बोलते थे और इंडियंस भी मान लेते थे, हाँ हाँ ये शायद सही बोल रहे हैं। बट यार अभी ना इंडियंस को ये बताने की जरूरत थी कि यार तुम पीछे नहीं हो, तुम लोगों की भी बहुत ऐसी हिस्ट्री रही है जो काफी ग्रेट हिस्ट्री है, जहाँ पे बहुत लोगों ने बहुत कमाल कर करके दिखाया है। तो इन रिस्पॉन्स इंडियंस जो है वो पास्ट को अपने देखने लगते हैं, अपने इतिहास को देखने लगते हैं और इंडिया की जो ग्रेट अचीवमेंट्स है, इंडिया की जो बहुत बड़ी बड़ी अचीवमेंट्स है उनको देखा जाता है, हमारे पुराने लीडर्स को देखा जाता है, हमारे पुराने इतिहास को देखा जाता है और उसके थ्रू जो है लोगों के अंदर एक गर्व की भावना को पैदा करने की कोशिश की जाती है, ताकि लोग दूसरों पे गर्व, ब्रिटिशर्स के ऊपर गर्व ना करें, अपने देश पे गर्व करें और अपने देश पे प्राइड फील कर सके कि यार हमारी जो हिस्ट्री है ना, मतलब ऐसी हिस्ट्री और कहीं की नहीं है। Indian, Indian nation before coming of the British it was like this, मतलब हमें पता होना चाहिए कि उस पे हम लोग गर्व कर सके, उस पे हम लोग बहुत ज्यादा प्राइड फील कर सके। ठीक है, so this is all what was done. और इसी के साथ हमारा आज का लेक्चर बच्चों होता है समाप्त। I hope कि आप लोगों को आज का लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा। मेरे को बहुत अच्छा लगा आज का लेक्चर लेते हुए, बिल्कुल मेरे को समय का पता नहीं चला। हमने बच्चों ये पूरा चैप्टर राइज ऑफ नेशनलिज्म नहीं, nationalism in India का जो चैप्टर है इसको कंप्लीट करा है आज के हमारी इस क्लास में। I am really really happy कि आप लोगों ने पूरी क्लास में, मैं बहुत बच्चों को देख रही हूँ जो कि शुरुआत से हमारे साथ हैं, दो घंटे सात आठ मिनट हो गए हैं और अभी तक हमारे साथ हैं। So thank you so much guys for being here with me and, uh, बहुत अच्छा लगा मुझे। I hope आप लोगों को भी बहुत मजा आया होगा। तो इस चैप्टर को ढंग से पढ़ लीजिएगा, ढंग से रिवाइज कर लीजिएगा। Thank you so much, take care, I will see you guys on Wednesday. A very happy Dussehra to all of you बच्चों। कल का दिन बहुत अच्छे से मनाइएगा और जरूर रावण को जलते हुए देखकर आइएगा बच्चों। मैं बचपन की एक चीज़ है जो बहुत ज़्यादा मिस अभी करती हूँ, अभी मैं उतनी ज़्यादा एक्साइटेड नहीं रहती इन सब चीज़ों के लिए, बट हाँ बचपन में मुझे आज तक याद है कि मेरे पापा जो है मेरे को कंधे पे बिठा कर जो है रावण जलते हुए दिखाया करते थे। So that was like the best thing ever. Do that while you can. अभी कंधे पे मत चढ़ जाना, लेकिन हाँ ज़रूर देखने जाना बच्चों। और चाहे पढ़ाई करो बट यस फेस्टिवल की वो वाइब है, उस वाइब को ज़रूर एंजॉय कीजिएगा। और मैं ये भी आप लोगों को बोलूँगी कि अगर आपके घर के आसपास कोई मेला हो तो उस मेले को भी ज़रूर देखने जाइएगा। This is our Indian culture. Indian culture को भूलना नहीं है वेस्टर्न चीज़ों के आने से। अपने इंडियन कल्चर को, अपने इंडियन फेस्टिवल्स को एंजॉय करना ही करना है। So do that, take care, bye bye, good night, have a safe day tomorrow. <laughs> Take care, bye bye guys, bye bye, good night.